हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम सॉल्व करने जा रहे हैं class 9th physics के चैप्टर motion के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। प्रीवियस सेशंस में हमने इस चैप्टर के कई सारे अमेजिंग टॉपिक्स को डिस्कस कर लिया है, जैसे कि speed, velocity, distance, displacement, acceleration, इन सारे ही टॉपिक्स के ऊपर हम चर्चा कर चुके हैं। यही नहीं, हमने तीनों इक्वेशंस ऑफ motion को भी पढ़ लिया है। इनफैक्ट तीनों ही इक्वेशंस को हमने ग्राफिकली डिराइव करना भी सीख लिया है। इनफैक्ट प्रीवियस लेक्चर में हमने motion को ग्राफिकली या ग्राफ्स के थ्रू कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है हम वो भी सीख चुके हैं। तो अब हम अपने चैप्टर में क्योंकि इतना कुछ पढ़ चुके हैं तो अब बारी आती है कुछ अच्छे लेवल के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। और इसीलिए प्रीवियस लेक्चर में भी हमने इस चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट ग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व किया था, राइट? तो अब उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज के इस लेक्चर में भी हम motion चैप्टर के most important questions को करेंगे सॉल्व। और यही है हमारे आज के इस सेशन का टारगेट। होपफुली आप सभी को समझ में आया होगा। तो अब एक काम करते हैं, अपने इसी टारगेट को अचीव करने के लिए आइए हम करते हैं अपने सेशन की शुरुआत। So this is Vibhuti Khare, welcome to definitesuccess Pathshala, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है एकदम क्वालिटी एजुकेशन, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एक चीज़ डेफिनेट है और वो है आप सभी की सक्सेस। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये सेशन जहां पर हम motion चैप्टर के most important questions को करेंगे सॉल्व। और हाँ, आज के इस लेक्चर में आपको कुछ न्यूमेरिकल्स भी मिलेंगे सॉल्व करने के लिए, साथ ही साथ ग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस भी आपको यहाँ पर आज सॉल्व करने को मिलेंगे। ठीक है, चलो फिर आ जाओ, क्वेश्चंस को सॉल्व करने का सिलसिला हम शुरू करते हैं। पहला सवाल हमारे सामने आ चुका है, देखते हैं कि ये फर्स्ट क्वेश्चन एग्जैक्टली हमसे क्या पूछना चाह रहा है। A bus starting from rest moves with a uniform acceleration of 0.2 meter per second square for 5 minutes. Calculate the speed acquired and the distance covered. एक बस के बारे में बेटा यहाँ पर आपको जानकारी दी जा रही है कि एक बस है जो रेस्ट से स्टार्ट कर रही है। और देखो बेटा ऐसा है, जब भी आपको किसी भी सवाल में ये बताया जा रहा हो कि जो ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट से स्टार्ट कर रहा है, इसका मतलब क्या कि आपको सवाल में उस ऑब्जेक्ट की इनिशियल वेलोसिटी बताई जा रही है कि क्या है इनिशियल वेलोसिटी, ज़ीरो। भाई यहाँ पर भी सवाल में क्या बोला जा रहा है कि जो बस है वो रेस्ट से स्टार्ट कर रही है, इसका मतलब क्या कि इनिशियली बस क्या थी, इनिशियली बस रेस्ट पर थी, वो मूव नहीं कर रही थी, तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या रही होगी, ज़ीरो रही होगी, राइट। फिर रेस्ट से क्या होता है, बस motion में आती है, और जब वो motion में आती है, जब बस मूव करना शुरू करती है तो उसके motion में एक्सेलरेशन पैदा हो जाता है। कितना एक्सेलरेशन पैदा हो जाता है, देखो यहाँ पर 0.2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये, ये भी जो है ना तुम नोट डाउन कर लो। सबसे पहले क्या करा करो, जो गिवन वैल्यूज हैं वो लिख लिया करो।
इनिशियल वेलोसिटी दी हुई है, ज़ीरो है, एक्सेलरेशन कितना आ गया है motion में, point two metre per second square आ गया है। और कुछ दिया है क्या? हाँ, टाइम दिया हुआ है, यानी कि जो बस है, आपको बताया जा रहा है सवाल में कि वो इस यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के साथ पाँच मिनट तक मूव करती है। सवाल में आपको ये बताया जा रहा है बेटा कि जो बस है ना वो इतने एक्सेलरेशन के साथ पाँच मिनट तक मूव करती है, यानी कि यहाँ पर आपको टाइम भी दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, पाँच मिनट। और जैसे ही तुम देखोगे मिनट, तुरंत तुम्हारे दिमाग की बत्ती जलनी चाहिए कि ओ माय गॉड मैम, यहाँ पर तो कन्वर्जन करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि एक्सेलरेशन दिया हुआ है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में और टाइम हमारे पास है मिनट्स में, तो मिनट्स को बेटा कन्वर्ट करना होगा हमें सेकेंड्स में, राइट। ये सब कुछ आपको गिवन है। अब पूछा क्या गया है, calculate the speed acquired and the distance moved. जाहिर सी बात है बेटा, जब हम बोल रहे हैं कि जो हमारी बस है वो पाँच मिनट तक इतने एक्सेलरेशन के साथ मूव करती है, तो इस motion के दौरान इन पाँच मिनट में उसने कुछ ना कुछ तो डिस्टेंस कवर किया होगा ना। मैं तो कहती हूँ अगर बस दो मिनट भी चलती तो दो मिनट के टाइम इंटरवल में भी वो कुछ ना कुछ तो डिस्टेंस कवर करती ना। यहाँ पर तो फिर भी बस क्या कर रही है, पाँच मिनट तक चल रही है, तो इन पाँच मिनट में उसने कितना डिस्टेंस कवर किया है वो आपसे पूछा गया है। और कुछ पूछा गया है क्या? ऑफ कोर्स यहाँ पर पूछा गया है बस की फाइनल वेलोसिटी। इनिशियल वेलोसिटी तो ज़ीरो हो गई, फाइनल वेलोसिटी आपसे यहाँ पर निकालने के लिए बोला जा रहा है। देखो ना, कैलकुलेट द स्पीड अक्वायर्ड, कि कितनी उसकी हो गई फाइनल वेलोसिटी, जरा निकाल करके बताओ। तो ये गिवन है और ये पूछा जा रहा है। तो एक काम करते हैं अपन, सबसे पहले तो ये जो कन्वर्जन है उसको निपटा लेते हैं। एक मिनट में बेटा कितने सेकेंड्स होते हैं? सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं। तो पाँच मिनट में कितने हो जाएंगे? पाँच इंटू सिक्सटी कर दो, कितना हो जाएगा? थ्री हंड्रेड सेकेंड्स। आ गया सभी का आंसर कि नहीं आ गया? देखो जो भी सवाल आपके सामने आता है ना बेटा, मैं तो उसको सॉल्व करूंगी ही, लेकिन बात क्या है कि तुम्हारा पेपर जाकर के तुमको ही देना पड़ेगा, मैं नहीं आऊँगी तुम्हारा पेपर सॉल्व करने के लिए। कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर जो भी सवाल आता है उसको मेरे साथ साथ तुम भी सॉल्व किया करो। जैसे कि क्वेश्चन तुम्हारे सामने आया, वीडियो रोक दो, क्वेश्चन पढ़ो, गिवन वैल्यूज लिखो, क्या पूछा गया है साइड में, वो मतलब क्या पूछा गया है तुमसे सवाल में वो भी तुम जो है साइड में लिखो, और फिर इसके बाद में अपने हिसाब से उस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। अगर बन जाता है, अगर क्या बन ही जाएगा, बहुत अच्छी बात है, आंसर जो है फिर तुम चेक कर लेना मेरे साथ, और अगर नहीं बन रहा है फॉर सम रीज़न तो तुम ये सोल्यूशन भी पूरा का पूरा देख सकते हो। लेकिन मुद्दा यह है कि सवाल को तुम्हें अटेम्प्ट करना पड़ेगा, सिर्फ बैठ करके देख लेने से काम नहीं होता है बेटा। ये जो अपन इतने सारे क्वेश्चंस की, न्यूमेरिकल्स की, ग्राफ्स की प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं? ताकि तुम्हारे दिमाग में कॉन्सेप्ट फिक्स हो जाए। सिर्फ थ्योरी पढ़ लेने से Physics में काम नहीं चलता है कि तुम्हें मैं फॉर्मूले बैठ करके याद करवा दूं और बोलूँ कि जाओ बेटा अब जो सवाल आएंगे तुम कर लेना, नहीं, फॉर्मूले अप्लाई कैसे करने हैं क्वेश्चंस में वो भी तुम्हें मुझे ही सिखाना होगा। इसीलिए अपन क्या कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं पिछले सेशन से। तो प्लीज़ क्वेश्चंस को बेटा मेरे साथ साथ सॉल्व करो, क्योंकि क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना, सॉल्व करना तुम्हारे लिए बेहद ज़रूरी है, एटलीस्ट Physics में तो। ठीक है, चलो तो कन्वर्जन हमने कर दिया है, अब सब कुछ सेट है। अब बताओ यहाँ पर अपन कौन सी इक्वेशन ऑफ motion लगा सकते हैं। तो, तो बेटा मेरे हिसाब से जो है यहाँ पर अपन फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion लगा सकते हैं। अब मैं ये मान के चलती हूँ क्योंकि अपन अपने चैप्टर में इतना आगे बढ़ चुके हैं कि अब बस आखिरी टॉपिक रह गया है पढ़ने के लिए सर्कुलर motion वाला, है ना। तो अपन चैप्टर में इतने आगे बढ़ चुके हैं, तो अब मैं ये मान के चलती हूँ कि एटलीस्ट तुम लोगों को अब इक्वेशंस ऑफ motion याद हो गई होंगी। ठीक है, तो यहाँ पर देखो मुझे लगता है कि फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion से आ, हमारा काम बन सकता है, पूरा काम नहीं लेकिन हाँ आधा काम तो बन ही सकता है, मतलब कि हम बस की फाइनल वेलोसिटी निकाल सकते हैं। आप बोलोगे कि मैम ये आपने फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion क्यों लगा दी? अरे तुम खुद देखो ना, अपने पास you given है, है ना, अपने पास you given है, अपने पास बस की इनिशियल वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन की भी वैल्यू है, टाइम भी अपन ने सेकेंड्स में कन्वर्ट कर लिया, यानी कि अपने पास यू है, ए है, टी है, तो वी तो अपने पास आ ही जाएगा ना, आसानी से आ सकता है। आ जाओ निकाल लेते हैं। यू की जगह पे अपन क्या लिखेंगे बेटा, यू की वैल्यू अपन क्या लिखेंगे, जीरो। एक्सेलरेशन की जगह पे क्या लिख देंगे, उसकी वैल्यू point two metre per second square, और टाइम की जगह पे उसकी क्या लिख देंगे वैल्यू, थ्री हंड्रेड सेकेंड्स। इसको और सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा बेटा, ये तो हो ही गया जीरो, इसको हटा दो, पॉइंट टू इंटू थ्री हंड्रेड। एक काम करो ना, डेसिमल हटा करके नीचे नीचे लगा दो एक जीरो। अरे डेसिमल हटेगा ऊपर तो नीचे आ जाएगा एक जीरो, फिर नीचे का एक जीरो ऊपर के एक जीरो से कट जाएगा, कट गया। अब कर दो मल्टीप्लाई टू इंटू थर्टी, कितना हो जाएगा सिक्सटी, यानी कि बधाई हो वेलोसिटी आ गई बस की फाइनल वाली कितनी, सिक्सटी मीटर पर सेकेंड आ गई क्या, सिक्सटी मीटर पर सेकेंड सबकी आई। चलो अब एक चीज तो अपने पास आ गई है, अब हमें निकालना है क्या दूसरी चीज कि इन पाँच मिनट के टाइम इंटरवल में बस ने कितना डिस्टेंस कवर कर लिया। अब देखो डिस्टेंस निकालने के लिए तुम सेकेंड और मतलब सेकेंड या थर्ड इक्वेशन ऑफ motion जो भी तुमको दोनों में से अच्छी लगती हो तुम वो लगा सकते हो, ठीक है, क्योंकि अब अपने पास सब कुछ है, डिस्टेंस को छोड़ करके अपने पास सब कुछ है, अपने पास इनिशियल वेलोसिटी भी है, फाइनल वेलोसिटी भी है, एक्सेलरेशन भी है, टाइम भी है। तो आप सेकेंड या थर्ड इक्वेशन ऑफ motion में से किसी एक का इस्तेमाल करते हुए जो भी आपको पसंद है आप डिस्टेंस निकाल सकते हो। मैं तो सेकेंड इक्वेशन ऑफ motion का इस्तेमाल करूंगी, ठीक है, यहाँ कर रही हूँ, वहाँ पर जगह नहीं है इसलिए। S is equals to क्या होती है second equation of motion, S is equals to U T plus half A T square. अब आप बोलोगे कि मैम आपने सेकेंड इक्वेशन ऑफ motion ही क्यों इस्तेमाल करी, थर्ड क्यों नहीं करी?
देखो कर तो दोनों में दोनों ही कर सकते हैं, मतलब सेकेंड और थर्ड दोनों ही इक्वेशंस का इस्तेमाल करके अपन डिस्टेंस कवर्ड निकाल सकते हैं, लेकिन सेकेंड इस्तेमाल करने का मेरा पर्पस ये था कि मुझे ये पता था कि बस की इनिशियल वेलोसिटी क्या है, ज़ीरो है। तो अगर मैं सेकेंड इक्वेशन ऑफ motion लगाती हूँ तो ये वाला टर्म पूरा ज़ीरो होने वाला है। ये बात मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि जब भी किसी भी ऑब्जेक्ट की आपको पता हो कि इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो है और अगर आप लगा रहे हो, लगा रहे हो क्या, सेकेंड इक्वेशन ऑफ motion यदि आप अप्लाई कर रहे हो तो उसमें ये जो ये वाला टर्म है बेटा ये ऑलरेडी क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो अब आपके पास बस इतना सा रहेगा सॉल्व करने के लिए, तो कैलकुलेशन कहीं ना कहीं आपकी छोटी हो जाएगी। ठीक है, आ जाओ। तो S is equals to half A कितना है बेटा, point two metre per second square है ना, और टाइम का स्क्वायर करना मत भूलना। कई बार बच्चे यहाँ पर जो ना ब्लंडर करते हैं, टाइम लिख तो देते हैं लेकिन उसका स्क्वायर करना भूल जाते हैं, तो आप मत भूलिएगा, कर दो स्क्वायर, 300 इंटू थ्री हंड्रेड कर दो, 300 इंटू थ्री हंड्रेड कर दो। अब ऊपर का डेसिमल हटाओ, नीचे आ जाएगा एक ज़ीरो, नीचे का एक ज़ीरो ऊपर के एक ज़ीरो से कट जाएगा, टू वन ज़ा टू हो जाएगा। ठीक है, अब क्या बचा, थ्री हंड्रेड इंटू थर्टी कर दो, थ्री थ्री ज़ा कितना होता है, नाइन होता है, और साथ में आ जाएंगे तीन ज़ीरो, तो ये आ गया distance covered by the bus कितना, नाइन थाउजेंड मीटर्स, नौ किलोमीटर भी बोल सकते हो, नाइन थाउजेंड मीटर्स को आप नौ किलोमीटर भी बोल सकते हो, आपकी श्रद्धा है। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से अपन ने दोनों ही चीज़ें निकाल ली हैं। एक तो फाइनल वेलोसिटी निकाल ली using first equation of motion and by using second equation of motion हमने जो है, डिस्टेंस कवर्ड भी निकाल लिया है, कितना, नाइन थाउजेंड मीटर्स, या आप उसको नाइन किलोमीटर्स भी बोल सकते हो। अब फटाफट से एक काम करो, वीडियो को पॉज करके सोल्यूशन का स्क्रीनशॉट ले लो। यदि तुमसे सवाल नहीं बना है तो तुम इसका सोल्यूशन का स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और अगर तुमसे सवाल बन चुका है, वैसे तो बन ही जाना चाहिए है ना, तो आंसर अपना चेक करो और फिर अपन आगे बढ़ते हैं। ठीक, चलो मेरी राइटिंग अगर तुम्हें समझ में ना आए बेटा तो तुम इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और ये मत बोलना कि मैम ये क्या हो गया, nine into ten raise to power three metres का क्या मतलब है। अरे इसका मतलब वो ये बेटा, नौ के आगे तीन जीरो, वही मतलब है। ठीक है, डरना नहीं। चलो अलग अलग देखो तरीका होता है लिखने का, मैं इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ, मैं इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ, तो अलग अलग तरीका है लिखने का और कुछ भी गलत नहीं है। ठीक है, चलो ये स्टार का मतलब बेटा यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन है। ओके, आगे बढ़ जाएं बच्चों।
नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं। A train running at 108 kilometre per hour is brought to a halt in 2 minutes. अच्छा, यानी कि एक ट्रेन के बारे में अब यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि ट्रेन जो है बेटा इनिशियली इतनी वेलोसिटी के साथ चल रही थी, मतलब कि ट्रेन की यहाँ पर आपको इनिशियल वेलोसिटी गिवन है। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं बेटा क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए गिवन वैल्यूज जो है अपन वो लिख लेते हैं। आ जाओ, तो क्या क्या गिवन है यहाँ पर आपको? ट्रेन की इनिशियल वेलोसिटी 108 किलोमीटर पर आवर, और इसको देख करके ही मुझे लग रहा है कि इसको भी कन्वर्ट करना पड़ेगा मीटर पर सेकेंड में, ठीक है। तो एक ट्रेन है जो इनिशियली इतनी वेलोसिटी के साथ चल रही थी और 2 मिनट में क्या हो गया बेटा, वो रेस्ट पर आ गई, ठीक है। तो अपन बोल सकते हैं कि, अ, फाइनल वेलोसिटी, भाई ट्रेन अल्टीमेटली क्या हुआ देखो ना, and is brought to a halt in 2 minutes, कि इनिशियली ट्रेन इतनी वेलोसिटी के साथ चल रही थी और फिर 2 मिनट में क्या हुआ बेटा, वो रुक गई। रुकने का मतलब क्या है, फाइनल वेलोसिटी 0 हो गई ना। तो ये तो अंडरस्टूड होना चाहिए कि फाइनल वेलोसिटी यहाँ पर आपको 0 लिखनी होगी, ठीक है। और ये वेलोसिटी को चेंज होने में समय कितना लगा भाई, इनिशियली वेलोसिटी इतनी थी फिर इतनी हो गई, तो वेलोसिटी को चेंज होने में टाइम कितना लगा वो भी आपको देखो गिवन है, कितना, 2 मिनट्स, तो टाइम भी लिख लो 2 मिनट्स। अब देखो यहाँ पर घोर कन्वर्जन हमें करना पड़ेगा। पहली बात तो स्पीड को हमें कन्वर्ट करना होगा मीटर पर सेकेंड में, और फिर जो टाइम है उसको भी अपन को सेकेंड्स में कन्वर्ट करना होगा, ठीक है। नाउ कैलकुलेट, अब पूछा क्या गया है, calculate the retardation produced by the application of brakes. जाहिर सी बात है बेटा, ट्रेन इनिशियली इतनी वेलोसिटी के साथ चल रही थी, 2 मिनट के बाद क्या हुआ, वो रेस्ट पर आ गई, वेलोसिटी में बदलाव आया। और वेलोसिटी में बदलाव भी कैसा आया, अरे वेलोसिटी कम हो गई कि नहीं हो गई, पहले इतनी थी फिर देखो 0 हो गई, तो वेलोसिटी यहाँ पर चेंज हुई है, बोले तो वेलोसिटी यहाँ पर डिक्रीज हुई है, तो एक्सेलरेशन तो आएगा, लेकिन कैसा, नेगेटिव एक्सेलरेशन, रिटार्डेशन। यहाँ पर आपसे रिटार्डेशन कैलकुलेट करने के लिए बोला जा रहा है। Also calculate the distance the train travels before stopping, और इससे पहले कि ट्रेन रुक जाए, उसकी वेलोसिटी 0 हो जाए, उसने इन 2 मिनट के यू नो टाइम इंटरवल में उसने कितना डिस्टेंस कवर किया होगा, आपसे ये भी पूछा गया है। दो चीज़ें इस सवाल में भी आपसे पूछी गई हैं। ट्रेन इनिशियली इतनी वेलोसिटी के साथ चल रही थी, फिर क्या हुआ, ट्रेन का जो रहा होगा ड्राइवर पायलट जो भी है उसने जो है ना ब्रेक लगा दिए, तो ब्रेक्स के एप्लीकेशन से क्या हुआ, वेलोसिटी कम होती गई होती गई होती गई होती गई होती गई, 2 मिनट में क्या हुआ, वेलोसिटी 0 हो गई। तो इन 2 मिनट के टाइम इंटरवल में उसने कितना डिस्टेंस कवर करा है ट्रेन ने, एकदम से तो ऐसा नहीं कि ब्रेक लगाया और फट से गाड़ी रुक गई, नहीं, 2 मिनट का समय लगा ना वेलोसिटी को 0 होने में, तो इन 2 मिनट के समय में उसने कितना डिस्टेंस कवर किया आपसे वो पूछा गया है। कोई बच्चा ये नहीं बोलेगा कि मैम जब ट्रेन इनिशियल वेलोसिटी के साथ चल रही थी तो उसने कितना डिस्टेंस कवर किया होगा, वो पूछा गया है, नहीं, भाई हमको ये तो पता ही नहीं गया ना कि ट्रेन कितने समय से इतनी वेलोसिटी के साथ चल रही थी। आपको वो वाला टाइम पीरियड दिया है क्या? वेलोसिटी को बदलने में कितना टाइम लगा वो टाइम आपको दिया है कि इतनी वेलोसिटी से वेलोसिटी ज़ीरो हो गई, इस वेलोसिटी को चेंज होने में कितना टाइम लगा आपको वो टाइम दिया हुआ है। इनिशियल इतनी वेलोसिटी के साथ ट्रेन कब से चल रही थी बेटा वो हमें टाइम नहीं दिया, तो वो वाला डिस्टेंस नहीं निकालना है। इन दो मिनट के टाइम इंटरवल में कितना डिस्टेंस कवर किया है वो निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो एक काम करो, कन्वर्जन करके जो है मामला निपटाओ। आ, तो बेटा स्पीड को, जो स्पीड दी हुई होती है आ, किलोमीटर पर आवर में, उसको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो आ जाओ वन ज़ीरो एट, साइड में कर दूँ क्या यहाँ पर, देखो one zero eight into five by eighteen कर दो, एटीन सिक्स आई गेस होता है वन ज़ीरो एट, है ना। तो एटीन सिक्स वन ज़ीरो एट, सिक्स फाइव से कितना हो जाएगा थर्टी। तो ये आ गई ट्रेन की initial velocity metre per second में कितनी, thirty metre per second. Kilometre per hour को अपन ने फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर दिया। अब क्या बचा, टाइम बचा है, आ जाओ। तो टाइम को भी अपन कुछ ऐसे ही कन्वर्ट करेंगे, टू इंटू सिक्सटी कर दो, कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी सेकेंड्स, है ना। जैसे कि पहले वाले क्वेश्चन में करा था टाइम को आ, मतलब मिनट्स को सेकेंड्स में कन्वर्ट, वैसे यहाँ पर करा है। एक मिनट में होते हैं साठ सेकेंड, तो दो मिनट में कितने हो जाएंगे, two into sixty, one twenty seconds. अब सब कुछ मामला सेट हो गया है। अब अपन लगा सकते हैं क्या, इक्वेशंस ऑफ motion. तो सबसे पहले तो एक काम करते हैं ना बेटा, वही फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion लगा देते हैं। V is equals to U plus A T. क्यों, v पता है, u पता है, t पता है, तो a तो आ ही जाएगा ना। आ जाओ निकाल लेते हैं। V की वैल्यू कितनी है बेटा, ज़ीरो। U इनिशियल वेलोसिटी कितनी अपन ने निकाली मीटर पर सेकेंड में, थर्टी मीटर पर सेकेंड, यूनिट छोड़ दो, ठीक है, प्लस एक्सेलरेशन। और घबराना नहीं कि एक्सेलरेशन अगर नेगेटिव में आ जाए, बेटा आना ही है। सवाल खुद ही बोल रहा है कि रिटार्डेशन निकाल करके बताओ, क्यों, वेलोसिटी कम हो रही है ना, तो फाइनल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी से छोटी है, तो एक्सेलरेशन नेगेटिव में तो आएगा ही आएगा, ठीक है। प्लस ए हो गया, इंटू टी कर दो, टी कितना हो गया बेटा सेकेंड्स में, वन ट्वेंटी, ठीक है। ये कैसा दिख रहा है ना अजीब सा, इसको ठीक से लिख दूँ, वन ट्वेंटी। अब क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। एक काम करो ना बेटा, थर्टी को तुम यहाँ ले आओ, अभी राइट हैंड साइड में, इसको लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ, तो एल एच एस में आकर के बेटा इसका जो साइन है वो नेगेटिव हो जाएगा। भाई आर एच एस में इसका साइन पॉजिटिव है, लेफ्ट हैंड साइड में आएगा तो साइन नेगेटिव हो जाएगा।
Is equals to A into one twenty. अब एक काम करो, वन ट्वेंटी को भी यहाँ ले आओ, तो minus thirty by one twenty, भाई यहाँ पर वन ट्वेंटी मल्टीप्लिकेशन में यहाँ आएगा तो डिवीजन में आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लो, ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, ठीक है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व होता है, तो एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा बेटा, माइनस वन बाय फोर, यानी कि minus point two five metre per second square. ये आ जाएगा एक्सेलरेशन हमारी ट्रेन का point two five metre per second square. One by four का मतलब क्या होता है, पॉइंट टू फाइव, ठीक है। और रिटार्डेशन था तो जाहिर सी बात है एक्सेलरेशन नेगेटिव तो आना ही था। अब क्या बचा है, डिस्टेंस बचा है, तो डिस्टेंस वही निकालने के लिए तुम सेकेंड या थर्ड इक्वेशन ऑफ motion किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि सेकेंड और थर्ड दोनों ही इक्वेशंस में डिस्टेंस अपन निकाल सकते हैं। बाकी तुम्हारे पास सारी ही वैल्यूज़ हैं, वी है, यू है, ए है, टी है, तो जो मन करे वो करो, मतलब जो मन करे वो इक्वेशन जो है अप्लाई कर दो। मैं तो सेकेंड इक्वेशन ऑफ motion, नहीं, मैं यहाँ पर सेकेंड नहीं, मैं यहाँ पर थर्ड इक्वेशन ऑफ motion लगाऊंगी, क्योंकि यहाँ पर यू बेटा ज़ीरो नहीं है ना, यहाँ पर यू ज़ीरो नहीं है, तो अगर सेकेंड इक्वेशन ऑफ motion लगाई तो जो यू टी वाला टर्म है वो ज़ीरो नहीं होगा, तो कैलकुलेशन थोड़ी सी लंबी हो सकती है। मैं तो अपना टाइम बचाऊंगी और मुझे मैथ्स पसंद भी नहीं है, इसलिए मैं क्या करूँगी, मैं थर्ड इक्वेशन ऑफ motion लगा करके इसको सॉल्व करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। फाइनल वेलोसिटी तो चलो ज़ीरो हो गई है, इनिशियल वेलोसिटी थर्टी है, तो इसका स्क्वायर कर देंगे बेटा अपन, इसका अपन स्क्वायर कर देंगे, is equals to two into acceleration into S. अब एक काम करो ना बेटा, टू और एक्सेलरेशन दोनों को तुम लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ, तो ये कितना हो जाएगा, minus thirty into thirty. Thirty into thirty क्यों करा, क्योंकि यू स्क्वायर है, ठीक है, अपॉन कितना है एक्सेलरेशन, कितना है acceleration, minus point two five metre per second square, और अच्छा टू तो मैंने लिखा ही नहीं, सॉरी, ये टू ए पूरा का पूरा यहाँ आएगा बेट, बेटा उठ के, तो डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा टू ए, तो ये हो गया टू, और ए की जगह पे क्या रख देंगे उसकी value minus two point five metre per second square, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये देखो नीचे का नेगेटिव ऊपर के नेगेटिव से कट चुका है, एक काम करो ना, डेसिमल हटा दो, डेसिमल हटा दो, तो ऊपर आ जाएंगे दो ज़ीरो, आ गए। अब टू इंटू ट्वेंटी फाइव कितना होता है, फिफ्टी, जगह नहीं है बेटा मैं यहाँ पर कर देती हूँ, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, thirty into three thousand by two into twenty five, यानी कि फिफ्टी हो जाएगा। इसको मैं ऐसे लिख दूँ फिफ्टी, फिफ्टी, तो नीचे का एक ज़ीरो ऊपर के एक ज़ीरो से कट जाएगा। फाइव सिक्स कितना होता है बेटा, थर्टी होता है। अब इसको और मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स थ्री कितना हो जाएगा, एटीन, तो एटीन हंड्रेड मीटर्स। ये आ गया आपका आंसर। आई होप सबको समझ में आया होगा। फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion का इस्तेमाल करके हमारा एक्सेलरेशन कितना आ गया है, minus point two five metre per second square. फिर थर्ड इक्वेशन ऑफ motion लगा दी तो यहाँ से हमारे पास डिस्टेंस कवर्ड आ गया है कितना, अठारह सौ metre. V square minus U square is equals to A S, V तो जीरो हो जाएगा, यू का स्क्वायर कर देना into two A S, two A को भी आप यहाँ ले आओ तो कितना हो जाएगा ये, minus thirty into thirty, denominator में two into minus point two five, ठीक है। फिर नीचे का नेगेटिव ऊपर के नेगेटिव से काट देना, नीचे का डेसिमल हटाओगे तो ऊपर दो जीरो आ जाएंगे, और ट्वेंटी फाइव इंटू टू कितना हो जाएगा फिफ्टी, नीचे का जीरो ऊपर के एक जीरो से कट जाएगा, फाइव सिक्स का कितना होता है थर्टी, थर्टी इंटू थ्री एटीन, साथ में आ जाएंगे दो जीरो, तो अठारह सौ मीटर आ जाएगा डिस्टेंस। क्लियर हुआ? चलो अब मेरी राइटिंग तुमको समझ में ना आए तो तुम इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर चाहो तो। बेटा ये पॉइंट होगा माइनस पॉइंट, कितना गंदा लग रहा है ना, इसको मैं ऐसे लिख देती हूँ, minus point two five metre per second square, यह आ जाएगा एक्सेलरेशन। ठीक है, चलो आगे बढ़े सिपाहियों। अब ये बहुत अच्छा सवाल है और मुझे पता है कि इसमें कुछ बच्चे छोटी सी गड़बड़ कर देंगे। देखो क्या, a ball thrown vertically upwards returns to the thrower in 20 seconds. एक बॉल है, सपोज मैं ही हूँ थ्रोअर, मैंने ही बॉल को जो है ना, मैं खेल रही हूँ बॉल से और मैंने बॉल को ऊपर फेंक दिया, ठीक है। एक सर्टेन हाइट के बाद जाहिर सी बात है बेटा, अगर मैं बॉल को ऊपर फेंकूंगी तो वो ऐसा नहीं कि स्पेस में चली जाएगी, एक सर्टेन हाइट के बाद बॉल वापस मेरे पास आएगी। तो यहाँ पर वही बोला गया है कि सपोज जो थ्रोअर है उसने बॉल को वर्टिकली अपवर्ड्स फेंका, बॉल नीचे आई, तो ऊपर जाकर के वापस नीचे आने में, ऊपर जाकर के बेटा वापस नीचे आने में बॉल को टाइम कितना लग गया, टोटल ट्वेंटी सेकेंड्स लग गए, ठीक है। अब क्या बोला जा रहा है, calculate the velocity with which it was thrown and the maximum height attained by the ball. Maximum कितनी हाइट तक बॉल पहुंची होगी वो आपको बताना है, मैक्सिमम कितने हाइट तक बॉल पहुंची होगी वो आपको बताना है, और किस इनिशियल वेलोसिटी के साथ बॉल को मैंने फेंका था वो इनिशियल वेलोसिटी आपको बतानी है। अब देखो कुछ चीज़ें यहाँ पर अंडरस्टूड होंगी। अच्छा एक और चीज़ यहाँ पर आपको दी हुई है, यहाँ पर आपको एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की जो वैल्यू है, स्मॉल जी की जो वैल्यू है बेटा, वो वैसे तो कितनी होती है, nine point eight metre per second square होती है, लेकिन, अ, कैलकुलेशन को ईजी बनाने के लिए सवाल ही बोल रहा है कि आपको कितना लेना है, स्मॉल जी की वैल्यू उसको राउंड ऑफ करके टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेना है। कई बार सवाल में बेटा स्मॉल जी की वैल्यू के बारे में कुछ दिया ही नहीं होता, मतलब देखो स्मॉल जी की वैल्यू अपन तभी लगाते हैं जब motion कैसा हो रहा हो, वर्टिकल हो रहा हो। अभी तक अपन हॉरिजॉन्टल motion की बात कर रहे थे फर्स्ट टू क्वेश्चंस में, है ना, तो वहाँ पर एक्सेलरेशन या तो दिया होता था या आपको निकालना होता था। लेकिन जब हम बात करते हैं वर्टिकल motion की, कि ऑब्जेक्ट को अपन ऊपर फेंक रहे हैं या ऑब्जेक्ट नीचे आ रहा है, है ना, तो जो एक्सेलरेशन है ड्यू टू ग्रेविटी उसकी वैल्यू फिक्स होती है, कितनी, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। लेकिन अगर सवाल में दिया हुआ हो कि आप 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ले सकते हो तो ही आपको लेना है, अदरवाइज आपको 9 मीटर पर सेकेंड, अ, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ही वैल्यू रखनी है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की इन वर्टिकल motion. ठीक है, मेरी बात समझ में आई? तो वर्टिकल motion में बेटा acceleration due to gravity fix होती है कितनी, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। लेकिन अगर सवाल में दिया हुआ हो तो आप 10 ले सकते हो, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है तो हम ले सकते हैं। ठीक है, तो गिवन वैल्यूज अपन यहाँ पर लिख लेते हैं। सबसे पहले गिवन क्या है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, अच्छा ये बताओ यहाँ पर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की जो वैल्यू है, वैल्यू तो आपको यहाँ पर दे दी है, लेकिन साइन क्या लेंगे, नेगेटिव या फिर पॉजिटिव? यहाँ पर साइन क्या रखोगे, नेगेटिव या पॉजिटिव? भाई आपसे सवाल में पूछा क्या जा रहा है, आपसे सवाल में ये पूछा जा रहा है कि कितनी इनिशियल वेलोसिटी के साथ, कितनी इनिशियल वेलोसिटी के साथ मैम ने बॉल को फेंका, ठीक है, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी ये, और मैक्सिमम कितने हाइट तक बॉल पहुँची, यानी कि जब बॉल नीचे से ऊपर जा रही है, सिर्फ आपसे motion के उस पार्ट के बारे में पूछा जा रहा है। मेरी बात को समझने की कोशिश करना बेटा। बॉल को मैंने फेंका और जो बॉल है एक सर्टेन हाइट तक गई, उसके बाद में वो वापस से मेरे हाथ में, हाथ पे या हाथ में आकर के गिर गई है, है ना, समझो तुम लोग इस बात को। लेकिन जो तुमसे दो सवाल पूछे गए हैं वो सवाल motion के कौन से वाले पार्ट से पूछे गए हैं? जब बॉल जा रही है नीचे से ऊपर, जब वो, जब बॉल वापस से आती है ऊपर से नीचे मेरे हाथों में, motion के उस पार्ट के बारे में सवाल नहीं पूछा गया है। सवाल पूछा गया है जब बॉल नीचे से ऊपर जाती है। तो बेटा जो बॉल है वो कहाँ जा रही है? नीचे से ऊपर जा रही है। लेकिन बॉल के ऊपर ग्रेविटी कहाँ लग रही है? नीचे की तरफ। भाई अर्थ तो हर चीज़ को नीचे की तरफ खींचती है ना, तो ग्रेविटी कहाँ लग रही है? बॉल के ऊपर नीचे की तरफ लग रही है। बॉल जा रही है ऊपर कुछ ना कुछ इनिशियल वेलोसिटी के साथ, लेकिन ग्रेविटी कहाँ लग रही है, फोर्स कहाँ लग रहा है? नीचे की तरफ। तो एक्सेलरेशन का भी डायरेक्शन क्या हो जाएगा? नीचे की तरफ। बेटा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो डायरेक्शन है वो हमेशा क्या रहता है, डाउनवर्ड्स ही रहता है। लेकिन यहाँ पर जो बॉल का motion हो रहा है, जब बॉल नीचे से ऊपर जा रही है, वो कैसा हो रहा है motion? Acceleration due to gravity के ऑपोजिट डायरेक्शन में, कि ग्रेविटी लग रही है नीचे, ग्रेविटी लग रही है नीचे लेकिन बॉल जा रही है ऊपर, फोर्स लग रहा है नीचे लेकिन बॉल जा रही है ऊपर, तो उस केस में अपन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो साइन है बेटा वो नेगेटिव लेंगे। यदि बॉल ऊपर से नीचे आएगी ना तो यहाँ पर स्मॉल जी की वैल्यू जो उसका साइन है वो पॉजिटिव होगा, लेकिन अभी बॉल जा रही है नीचे से ऊपर तो साइन क्या होगा, नेगेटिव होगा। आई बात समझ में? चलो उसके अलावा आप बोलोगे कि मैम एक ही तो वैल्यू दी हुई है, बाकी तो कुछ दिया ही नहीं हुआ है सवाल में, कैसे निकालेंगे दो दो चीज़ों की वैल्यू, कैसे कैलकुलेट करेंगे? दिमाग लगाओ बेटा, एक सर्टेन हाइट तक पहुंचने के बाद क्या होगा, वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। भाई आपसे इनिशियल वेलोसिटी निकालने के लिए बोली गई है, आपसे बॉल की इनिशियल वेलोसिटी निकालने के लिए बोली गई है, लेकिन फाइनल वेलोसिटी तो आप सबको पता है क्या होने वाली है। मैं आपसे क्या बोल रही हूँ बेटा, जब बॉल नीचे से ऊपर जा रही है ना, motion के केवल इस वाले पार्ट के ऊपर आपसे सवाल पूछे गए हैं। बॉल वापस से नीचे आ रही है मेरे हाथों में, इस वाले पार्ट के ऊपर तो सवाल ही नहीं पूछा गया, तो तुम ये वाला पार्ट तो भूल ही जाओ। तुम तो बस ये देखो कि बॉल को मैंने इनिशियल वेलोसिटी के साथ ऊपर फेंका तो एक सर्टेन हाइट एच को अटेन करने के बाद उसकी फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो यानी कि यहाँ पर आपको फाइनल वेलोसिटी भी दी हुई है जीरो। जब वेलोसिटी जीरो हो जाएगी एक सर्टेन हाइट पर पहुंचने के बाद फिर बॉल नीचे आएगी, ठीक है। अच्छा टाइम भी तो दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी सेकेंड्स, है ना। तो टाइम अपन यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी सेकेंड्स। लेकिन बेटा यहाँ पर जो मैंने टाइम लिखा है ट्वेंटी सेकेंड्स, ये सही लिखा है क्या? ये तो टोटल टाइम दिया हुआ है सवाल में, देखो ना, a ball thrown vertically upwards returns to the thrower in twenty seconds, यानी कि बॉल को थ्रोअर ने ऊपर फेंका, फिर बॉल एक हाइट तक गई, फिर वापस नीचे आई उसके हाथों में, तो इस पूरी जर्नी में बॉल को समय कितना लगा, ट्वेंटी सेकेंड्स। लेकिन हम क्या बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं बॉल के motion के वो वाले पार्ट की जहां पर बॉल नीचे से ऊपर जा रही है। तो नीचे से ऊपर जाने में और वापस ऊपर से नीचे आने में टोटल टाइम कितना लगा है बॉल को, ट्वेंटी सेकेंड्स, यानी कि इस टाइम का आधा कर दो, यानी कि टेन सेकेंड्स कर दो, तो टेन सेकेंड्स वो टाइम होगा जो बॉल को लगेगा नीचे से ऊपर जाने में। भाई इनिशियल वेलोसिटी उसकी कुछ ना कुछ तो रही होगी, एक सर्टेन हाइट पर पहुंचने पर क्या हुआ, उसकी वेलोसिटी जीरो हो गई। तो इनिशियल वेलोसिटी से फाइनल वेलोसिटी जीरो होने तक टाइम कितना लगा, वो टाइम होगा टेन सेकेंड्स, या इसको ऐसे लिख दो twenty by two ten seconds. ये है वो जगह जहां पर बच्चे अक्सर गलती कर देते हैं, उनको लग वो ये चीज़ आ, सवाल में जो है देखना भूल ही जाते हैं कि भाई यहाँ पर टोटल जो टाइम है सवाल में वो दिया हुआ है बॉल की जर्नी का, कि नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे टोटल आने में उसको कितना टाइम लगा, 20 सेकेंड। बच्चे ये भूल जाते हैं, उनको लगता है कि नहीं नहीं एक ही तो है। अरे नहीं, एक ही बात नहीं है। जितना टाइम बॉल को नीचे से ऊपर जाने में लगा बेटा, उतना ही टाइम बॉल को वापस ऊपर से नीचे आने में लगा होगा। टोटल कितना टाइम लगा, 20 सेकेंड। इसका आधा कर दो, कितना हो जाएगा, 10 सेकेंड। तो 10 सेकेंड वो टाइम होगा जो बॉल को लगा होगा नीचे से ऊपर जाने में, और फिर 10 सेकेंड ही टाइम लगा होगा उसको वापस से ऊपर से नीचे आने में। ठीक है, तो यहाँ पर हमसे कौन से पार्ट की बात की जा रही है, जब बॉल नीचे से ऊपर जाती है तो उसमें कितना समय लगा, 10 सेकेंड्स। अब आप क्या कर सकते हो, इन दोनों ही वैल्यूज को निकाल सकते हो। कैसे, लगा दो यहाँ पर फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion लगा दो, v is equals to u plus g t. मैंने आपको बताया था ना कि वर्टिकल motion में क्या होता है, a को रिप्लेस कर देते हैं अपन g से और s को रिप्लेस कर देते हैं h से, बाकी तो सब सेम रहता है, है ना। तो फाइनल वेलोसिटी तो जीरो हो गई, सबको पता है। इनिशियल वेलोसिटी हमको निकालनी है। स्मॉल जी की वैल्यू क्या रख देंगे बेटा, स्मॉल जी की वैल्यू अपन रख देंगे minus ten metre per second square, ठीक है, इनटू टाइम कितना हो जाएगा, 10 सेकेंड्स, ठीक है, कितना हो जाएगा बेटा टाइम, 10 सेकेंड्स। तो कितना हो जाएगा, 0 is equals to u minus ten into ten कितना होता है, टेन इंटू टेन कितना होता है बेटा, 100, लाइक दिस। अब एक काम करो, u को भी आप यहाँ ले जाओ। अब देखो जब u राइट हैंड साइड में है तो उसका साइन क्या है, पॉजिटिव है। जब वो लेफ्ट हैंड साइड में आएगा तो उसका साइन भी क्या हो जाएगा, नेगेटिव। तो minus u is equals to minus hundred, तो यहाँ का नेगेटिव यहाँ के नेगेटिव से कट जाएगा, तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी आ जाएगी, 100 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो यहाँ पर इस सवाल में कोई बहुत तोप सवाल नहीं था, बस दो ही चीज़ों का यहाँ पर आपको ध्यान रखना था। एक तो ये कि ये टोटल, अ, टाइम है बॉल के नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे आने में, ठीक है, हमने इसका आधा कर दिया यानी कि 10 सेकेंड्स, तो 10 सेकेंड्स वो टाइम पीरियड हो गया जो बॉल को नीचे से ऊपर जाने में लगा है। वेलोसिटी को इतने से इतना होने में समय कितना लगा, अ, 10 सेकेंड्स, ठीक है। उसके अलावा स्मॉल जी की वैल्यू अपन ये रखेंगे और साइन यहाँ पर क्या लगाएंगे अपन, नेगेटिव लगाएंगे क्योंकि बॉल ऊपर जा रही है, है ना। तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion हमने लगा दी, तो v is equals to u plus g t, u निकालना है, v ज़ीरो है, g की जगह पे क्या रखेंगे माइनस टेन और t की जगह पे 10, कितना हो जाएगा ये 0 is equals to u minus hundred, u को भी यहाँ ले आओ तो कितना हो जाएगा minus u is equals to minus hundred, minus से माइनस कटा, कितना हो जाएगा u is equals to hundred metre per second, ठीक है। चलो अब इसके बाद में एक और चीज़ निकालने को बोली गई है, क्या, हाइट। तो हाइट निकालने के लिए आप सेकेंड या थर्ड इक्वेशन किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अ, एक काम करते हैं अपन थर्ड इक्वेशन का ही इस्तेमाल कर लेते हैं। आ जाओ, V square minus U square is equals to two G H, है ना। चलो v तो ज़ीरो है, माइनस यू कितना निकाला अपन ने, हंड्रेड, तो इसका स्क्वायर करना नहीं भूलना बेटा। टू इंटू जी की वैल्यू कितनी अपन लेंगे, माइनस टेन, और हाइट तो हमें निकालनी है, है ना, हाइट तो हमें निकालनी है। तो अब इसको सॉल्व करो बेटा, कितना हो जाएगा ये, माइनस हंड्रेड इंटू हंड्रेड, क्योंकि यू का हमें स्क्वायर करना है। एक काम करो ना, टू जी को भी तुम यहाँ ले जाओ डिनोमिनेटर में, तो कितना हो जाएगा ये, टू इंटू माइनस जी की वैल्यू कितनी रखनी है, टेन रखनी है, इज इक्वल्स टू एच। नीचे का नेगेटिव ऊपर के नेगेटिव से कट जाएगा, नीचे का एक जीरो ऊपर के एक जीरो से कट जाएगा, और ये कितना हो जाता है, टू फाइव ज़ा टेन, तो फाइव इंटू हंड्रेड कर दो, कितना आ जाएगा बेटा, फाइव हंड्रेड मीटर्स। आ गया कि नहीं आ गया? अरे पाँच इंटू सौ कितना होता है, पाँच सौ। तो ये आ गई हाइट जो कि बॉल ने अटेन करी है दस सेकेंड में, कितनी, फाइव हंड्रेड मीटर्स। तो थर्ड इक्वेशन ऑफ motion का इस्तेमाल करा। आप बोलोगे कि ma'am second equation of motion क्यों नहीं लगाई, क्योंकि यू यहाँ पर ज़ीरो नहीं है ना, यू ज़ीरो नहीं है, इसका मतलब यू टी जो टर्म होगा सेकेंड इक्वेशन ऑफ motion में वो ज़ीरो नहीं होगा, कुछ ना कुछ होगा। अब वो जो है ना डिनोमिनेटर लगा करके कैलकुलेट करो, लंबी हो जाएगी कैलकुलेशन, इसलिए मैंने क्या करा है, थर्ड इक्वेशन ऑफ motion लगा दी है। तो एच कितने, एच की वैल्यू कितनी आ गई है, फाइव हंड्रेड मीटर्स। अच्छा, आप यहाँ पर बोलोगे कि मैम जी की जो वैल्यू है उसके साथ में साइन पुट करना ज़रूरी है क्या? हाँ बिल्कुल ज़रूरी है बेटा। अगर आप ये साइन पुट नहीं करोगे तो पता है क्या होगा, आंसर जो है वो आपका माइनस में आएगा। हाइट या डिस्टेंस कभी नेगेटिव में हो सकता है क्या बेटा? नहीं। तो साइन पुट करने से क्या होगा, यहाँ का नेगेटिव यहाँ के नेगेटिव से कट जाएगा, तो जो आपका डिस्टेंस है, जो हाइट है, वो पॉजिटिव में आएगा। ओके, चलो तो फटाफट से इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, वीडियो को पॉज कर लेना और ले लेना। और अगर मेरी राइटिंग समझ में ना आ रही हो तो फिर ये तो है ही, ठीक है। चलो, calculate the speed of tip of minutes hand of a clock whose length is seven centimetre. बहुत अच्छा सवाल है ये। देखो घड़ी सबने देखी है? कोई ऐसा बच्चा जो बोले कि नहीं मैम मैंने तो आज तक घड़ी नहीं देखी है? सबने देखी होती है बेटा घड़ी। देखो घड़ी में तीन कांटे चलते हैं, बहुत ही गंदा सा बना है, रुको इसको हम सही करते हैं अभी। अरे हम्म, ये देखो ऐसी होती है घड़ी। घड़ी में तीन कांटे चलते हैं, एक तो एक कांटा होता है सेकंड्स का, एक होता है मिनट का और एक होता है आवर्स का, है ना। अरे घड़ी पे तीन कांटे होते हैं ना, एक सेकंड्स का, एक मिनट का और एक आवर्स का। सवाल में क्या बोला गया है हमसे, मिनट वाले हैंड की बात की जा रही है, मिनट्स हैंड की बात की जा रही है, ठीक है। तो सवाल यह है कि जैसे कि देखो ये आपका बन गया minutes hand, this is your minutes hand, हाँ, रुको, हाँ। ये, ये है आपका मिनट्स हैंड, ठीक है। इसकी लेंथ आपको दी हुई है, कितनी दी हुई है? ये पूरी सेवन सेंटीमीटर, ये पूरी लेंथ बेटा आपको इसकी दी हुई है सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। इसकी स्पीड आपसे पूछी गई है, इसकी लेंथ आपको दी हुई है मिनट हैंड की और इसकी स्पीड आपसे पूछी गई है। स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? डिस्टेंस अपॉन टाइम। घबराना नहीं कि मैम कैसे निकालेंगे, ये तो क्या टेढ़ा मेढ़ा सवाल है। अरे बिल्कुल भी टेढ़ा मेढ़ा नहीं है, ऐसे तुम लोगों ने मैथ्स में भी सॉल्व करे होंगे, ठीक है। स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम। तुमसे क्या बोला गया है? स्पीड निकालने के लिए बोला गया है। तो अगर तुम्हारे पास इसका डिस्टेंस हो कि कितना डिस्टेंस कवर करेगा मिनट हैंड और कितने टाइम में करेगा, तो तुम क्या निकाल सकते हो? उसकी स्पीड निकाल सकते हो। अब आप बोलोगे कि मैम मतलब डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, तो तुम दिमाग लगाओ बेटा। ये जो मिनट हैंड है, है ना, ये जो मिनट हैंड है ये यहाँ से यहाँ मूव करेगा, यहाँ से यहाँ मूव करेगा, मतलब कि ये सर्कल का सरकमफेरेंस कवर करेगा। यस और नो? मिनट हैंड क्या करेगा बेटा? ऐसे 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 कवर करेगा, ऐसे ऐसे मूव करता है ना भाई। घड़ी की सुइयाँ, घड़ी के कांटे कैसे मूव करते हैं? ऐसे तो करते हैं ना, ऐसे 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 ऐसे। तो ये मिनट हैंड है, ये भी क्या करेगा? ऐसे मूव करेगा, मतलब कि ये सर्कल का सरकमफेरेंस कवर करेगा। तो जो इसका डिस्टेंस होगा ना बेटा, वो किसके बराबर होगा? डिस्टेंस बराबर होगा सरकमफेरेंस के, सर्कल के सरकमफेरेंस में। भाई आप खुद देखो ना, चाहे वो मिनट हैंड हो, चाहे वो सेकंड हैंड हो, चाहे वो आवर्स हैंड हो, तीनों ही हैंड या मतलब कि तीनों ही जो कांटे होते हैं घड़ी के, उनका जो motion होता है बेटा वो कैसा होता है? सर्कुलर पाथ में ही तो होता है ना। सर्कुलर, सर्कुलर पाथ के ही तो आ, आप बोल सकते हो कि अलोंग ही क्या करते हैं, घड़ी के तीनों कांटे मूव करते हैं। तो सर्कुलर पाथ में कितना डिस्टेंस कवर किया, किया गया है, कैसे निकालोगे? उसके सरकमफेरेंस के बराबर टू पाई आर, ठीक है। अब आप बोलोगे कि हम चलो ठीक है, टू का मतलब पता है, पाई का मतलब पता है, उसकी वैल्यू है ना, या तो थ्री पॉइंट वन फोर या फिर ट्वेंटी टू बाई सेवन। लेकिन मैम आर की जगह पे क्या रखेंगे? रेडियस। तो बेटा ये तुमको सर्कुलर पाथ दिख रहा है? कोई बच्चा ऐसा जो बोले कि नहीं मैम हमको तो नहीं दिख रहा सर्कुलर पाथ। अरे बेटा तुम्हारे लिए सामने मैंने इतना सुंदर देखो घड़ी बनाई है, इतना सुंदर जो है ना सर्कुलर पाथ बनाया है, तो ये तुमको दिख रहा होगा ये सर्कुलर पाथ है। और इसका रेडियस कितने के बराबर होगा? इसका रेडियस बराबर होगा इस मिनट हैंड की लेंथ के। ये देखो ना, ये देखो ये मिनट हैंड है और इसकी लेंथ तुमको दी हुई है, कितनी दी हुई है? सात सेंटीमीटर। तो इसकी लेंथ के बराबर क्या होगा? सर्कल का रेडियस होगा। तो यहाँ पर मैं लिख दूँ टू इंटू पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर की जगह पे मैं क्या लिख देती हूँ? आर की जगह मैं लिख देती हूँ seven into ten raise to power minus two.
यानी कि आर की जगह पे मैंने क्या लिख दिया, सेवन सेंटीमीटर, सेवन मीटर्स। अरे देखो ना ये बेटा, ये लेंथ किसमें दी हुई है, सेंटीमीटर में दी हुई है, इसको मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे करोगे मीटर में कन्वर्ट? तो सेवन बाय हंड्रेड कर दो भाई, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो एक सेंटीमीटर में कितने मीटर हो जाएंगे, वन बाय हंड्रेड मीटर। सात सेंटीमीटर में कितने मीटर हो जाएंगे, सेवन बाय हंड्रेड मीटर्स। तो या तो आप इसको पॉइंट जीरो सेवन मीटर्स लिख लो या फिर seven into ten raise to power minus two metres लिख लो, इट्स द सेम थिंग। लिखने का अलग अलग तरीका है, या तो आप इसको वैसे लिख लो या ऐसे लिख लो। हमने इसको ऐसे लिख लिया, seven into ten raise to power minus two. कोई दिक्कत? चलो, तो डिस्टेंस तो आ गया टू पाई आर, है ना, क्योंकि जो अपना ये मिनट का जो कांटा है वो देखो सर्कुलर पाथ के अलोंग मूव करता है, यानी कि ये कितना डिस्टेंस कवर करेगा, सर्कुलर पाथ के सरकमफेरेंस के बराबर, टू पाई आर के बराबर। तो टू इंटू पाई की वैल्यू रख दी अपन ने और आर की जगह पे अपन ने क्या रखा है, इसकी जो लेंथ होगी बेटा वो सर्कुलर पाथ के रेडियस के बराबर होगी, यानी कि सात सेंटीमीटर उसको मीटर में अपन ने कन्वर्ट करके रख दिया। ठीक है, अब क्या बचा है, टाइम बचा। तो तुम मुझे एक बात बताओ बेटा, इस मिनट हैंड को घड़ी का या इस सर्कुलर पाथ का एक चक्कर लगाने में, एक कंप्लीट रिवोल्यूशन करने में इस मिनट हैंड को कितना टाइम लगता है? तुम्हारे घर में घड़ी लगी कि नहीं लगी है? ज़रा देखो जा करके। जो मिनट हैंड है बेटा, वो जो सेकंड वाला हैंड होता है ना, मैं उसकी बात नहीं करती हूँ। सेकंड वाला हैंड तो क्या करता है, टिक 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 करते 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 एक मिनट में, यानी कि साठ सेकंड में वो एक चक्कर क्या करता है, पूरा कंप्लीट कर लेता है। मैं उस सेकंड सेकंड वाले कांटे की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ मिनट वाले कांटे की। दो कांटे, भाई सेकंड वाला कांटा तो अलग ही होता है ना, जो टिक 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 करके एक मिनट में पूरा चक्कर मार लेता है वो घड़ी का, है ना। मैं बात कर रही हूँ ये दो कांटों की, एक छोटा होता है एक बड़ा होता है। जो छोटा वाला होता है ना बेटा, वो होता है आर वाला कांटा, और जो बड़ा होता है वो होता है मिनट वाला कांटा। तो तुम उस मिनट वाले कांटे को देखो कि मान लो कि वो अभी कांटा कितने पे है, अभी वो कांटा है बारह पर, है ना, यहाँ पर है बारह, तो वापस उसको घूम करके बारह पर आने में कितना समय लगता है? जैसे कि अभी बज रहे हैं सपोज तीन, मान लो कि अभी कितने बज रहे हैं, दिन के तीन बज रहे हैं, ठीक है। फिर क्या होगा, एक घंटे बाद, एक घंटे बाद ये जो छोटा वाला कांटा है आर वाला, ये आ जाएगा चार पर, और ये जो बड़ा वाला कांटा है बेटा मिनट वाला, ये वापस से क्या होगा, घूम करके बारह पे नहीं आ जाएगा।
पहले बज रहे थे तीन, अब बज रहे हैं चार, तो जब बजे चार तो ये आर वाला कांटा कहाँ से कहाँ आ गया, तीन से चार पर आ गया। और ये जो बड़ा वाला कांटा था, मिनट वाला कांटा, ये पहले बारह पर था और घूम करके क्या हुआ, ये दोबारा बारह पर आ गया, बारह पर आ गया, यानी कि उसने एक चक्कर लगा लिया। तो एक चक्कर लगाने में उसको कितना टाइम लग गया, एक घंटा लग गया कि नहीं लग गया, पूरा वन आवर लग गया ना बेटा, यानी कि सिक्सटी मिनट्स लग गए। आई बात समझ में? तो मिनट वाले कांटे को बारह से बारह वापस आने में, एक चक्कर लगाने में कितना टाइम लगता है, एक घंटा, यानी कि सिक्सटी मिनट्स। सेकेंड्स में कन्वर्ट करो तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी, छत्तीस सौ सेकेंड लग जाते हैं। ठीक है, चलो तो अब आपके पास बेटा सब कुछ है, आपके पास डिस्टेंस है, आपके पास टाइम है। तो अब आप क्या करोगे, लगाओगे स्पीड का फॉर्मूला और निकाल दोगे two pi r into, sorry two pi r by T. ठीक है, टू इंटू पाई की value twenty two by seven, R की जगह पे अपन ने क्या रखा है, seven into ten raise to power minus two. ठीक है, डिनोमिनेटर में और क्या आ जाएगा, टाइम आ जाएगा। कितना आ जाएगा देखो, छत्तीस सौ आ जाएगा क्या, छत्तीस सौ, ये आ जाएगा छत्तीस सौ। आप क्या करेंगे, कुछ काटेंगे पीटेंगे, सेवन से देखो यहाँ पर सेवन कट जाने वाला है, ten raise to power minus two को हटाएंगे तो नीचे क्या होगा बेटा, दो जीरो आ जाएंगे। अब आप इसको और सॉल्व करो, जब आप सॉल्व करते जाओगे करते जाओगे करते जाओगे तो आप अल्टीमेटली पहुंचोगे इस आंसर पर, one point two two into ten raise to power minus four, one point two two into ten raise to power minus four metre per second. इसको सॉल्व कर लेना बेटा, मेरे को कोई बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है मैथ्स करना, ठीक है, वो तो कहाँ तक पहुँचाना है वो तुमको मैंने बता दिया है। Two pi r by T कर देना, तो two into twenty two by seven, R की जगह पे अपन ने ये लिख दिया है और टाइम की जगह पे छत्तीस सौ सेकेंड लिख दिए हैं, है ना। ये ten to the power minus two को हटाएंगे तो क्या होगा, नीचे दो जीरो आ जाएंगे, सेवन से सेवन कट जाएगा, ये देखो टू से पूरा नीचे का नीचे जाएगा, फिर आगे आपको क्या मिल जाएगा, one point two two into ten to power minus four metre per second. ठीक है, चलो आप इसको ऐसे भी देखो सॉल्व कर सकते हो अगर आपको मुश्किल हो रही हो कि मैम प्लीज़ बता दो। देखो two into twenty two by thirty six, यहाँ पर कितने जीरो हैं, चार जीरो हैं, तो इन चार जीरो को आप ऊपर ले जाओ। जब ये चार जीरो बेटा ऊपर जाएंगे तो ऊपर जाकर के क्या होगा, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो ना, thirty six into ten raise to power four. भाई थर्टी सिक्स के आगे जो चार जीरो हैं आप उनको और कैसे लिख सकते हो, thirty six into ten raise to power four. अब एक काम करो, इन ten raise to power four को आप ऊपर ले जाओ, तो जब ये ऊपर जाएंगे तो क्या होगा, साइन नेगेटिव हो जाएगा, बेसिक मैथ्स, ठीक है। तो ये देखो ऐसा हो जाएगा कुछ, two into twenty two into ten raise to power minus four by thirty six. अब आप इसको सॉल्व कर सकते हो, टू वन ज़ा टू, टू एटीन ज़ा थर्टी सिक्स, अभी भी टू से और जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, मतलब टू इलेवन ज़ा, हाँ इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू होता है, ठीक है। और टू नाइन ज़ा कितना होता है, एटीन। कितना आ गया ये, eleven into ten raise to power minus four by nine, ये आ गया। अब इसको और सॉल्व करो, देखो ना ना करते मैंने सॉल्व कर ही दिया। नाइन वन ज़ा नाइन कितना हो गया, टू, नाइन टू ज़ा एटीन, फिर से आ गया नीचे ऊपर कैरी जो भी है। तो ये बेटा ऐसा चलता जाएगा तो कितना आ जाएगा आपका one point two two into ten raise to power minus four metre per second, ये आ गया। देखो ना ना करते करते कर ही दिया सॉल्व। क्लियर हुआ सबको? तो स्पीड निकाली थी, डिस्टेंस अपॉन टाइम कर दिया। सर्कुलर पाथ होगा मिनट वाले हैंड का, तो सर्कुलर पाथ के अलोंग ये मूव करेगा, तो कितना डिस्टेंस कवर कर लेगा एक चक्कर में, सरकमफेरेंस के बराबर, टू पाई आर के बराबर। आर क्या हो जाएगा, इसकी लेंथ, मतलब सर्कल का वो रेडियस क्या होगा, तो मिनट हैंड के लेंथ के बराबर, उसको मीटर में कन्वर्ट करना नहीं भूलना। रही बात टाइम की, कितना टाइम लगा, तो एक चक्कर को लगाने में मिनट हैंड को लग जाते हैं पूरे पूरे एक घंटे, यानी कि साठ मिनट, यानी कि छत्तीस सौ सेकेंड्स। ठीक है, फटाफट से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि अपन आगे बढ़ें। हर चीज़ देखो यहाँ पे मैंने डिटेल में तुम्हें दिखा दी है। तो आई होप अब ये वाला क्वेश्चन सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा और सभी बच्चों ने इसके सोल्यूशन का स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा या नोट डाउन तो कर ही लिया होगा। आगे बढ़ें, चलो अगले सवाल पर बेटा आ जाते हैं, आ जाओ। A stone of mass 50 gram is being rotated in a circle of radius 50 centimeter with a uniform speed of 2 meter per second. What is the acceleration of the stone? अच्छा, अब ये वो वाला सवाल है बेटा जिसकी जो पॉसिबिलिटी है आपके एग्जाम में आने की वो थोड़ी कम है। देखो देखो कई बार क्या होता है ना कि आपके जो स्कूल टीचर होते हैं वो एग्ज़ाम में रैंकिंग डिसाइड करने के लिए क्या करते हैं कि पेपर में ना दो तीन सवाल ऐसे छोड़ देते हैं जो सब बच्चों से नहीं बनते हैं। ऐसा नहीं कि बच्चे पढ़ाई नहीं करते हैं या सिलेबस के जो टॉपिक्स हैं वो पढ़ के नहीं जाते हैं, सारे बच्चे बेटा सिलेबस तो पढ़ते ही हैं ना, हर टॉपिक कवर करने की कोशिश करते ही हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं ना जो एक टॉपिक पढ़ते हैं और उस टॉपिक के बेसिक से लेकर के एडवांस लेवल तक के क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं। जैसे कि मेजॉरिटी बच्चे क्या करते हैं कि हाँ हमने ये टॉपिक पढ़ा, अब इस टॉपिक के जो बेसिक क्वेश्चंस होंगे वो हम सॉल्व कर लेंगे, हमारी प्रैक्टिस हो जाएगी। अधिकतर बच्चे ऐसे ही करते हैं, लेकिन कुछ बच्चे क्या बोलते हैं, कुछ बच्चे बोलते हैं कि नहीं नहीं बेसिक क्वेश्चंस तो हम करेंगे ही, एडवांस लेवल के भी क्वेश्चंस हम इस टॉपिक से रिलेटेड सॉल्व करेंगे। और फिर उन्हीं बच्चों से क्या होता है बेटा, ये टेढ़े मेढ़े सवाल जो हैं ये बन जाते हैं और बन जाते हैं, और उसी बेसिस पर क्या होता है फिर रैंक डिसाइड हो जाती है। तो रैंकिंग डिसाइड करने के लिए कई बार क्या करते हैं स्कूल टीचर्स ऐसे टेढ़े मेढ़े सवाल पेपर में डाल देते हैं जो सभी बच्चों से नहीं बनते हैं, जिनसे बनते हैं उनकी रैंक आ जाती है।
और जिनसे नहीं बनते हैं उनकी रैंक थोड़ी सी नीचे आती है और उनको लगता है कि अरे हमसे तो कुछ बना ही नहीं। अरे सब बनता है, बस थोड़े से एडवांस लेवल के भी क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू कर दो तो तुमसे ऐसे टेढ़े मेढ़े क्वेश्चंस भी बन जाएंगे, ठीक है। पर सच्चाई यही है बेटा कि इस तरह के, अ, जो सवाल हैं इनकी पॉसिबिलिटी कम है आपके एग्जाम में आने की, पॉसिबिलिटी कम है। मैंने ये नहीं बोला कि है ही नहीं पॉसिबिलिटी, आएंगे ही नहीं, कि आउट ऑफ द सिलेबस आप बोल करके आगे बढ़ जाओ, नहीं, पॉसिबिलिटी तो है आने की, भले ही थोड़ी सी क्यों ना हो। अगर थोड़ी भी पॉसिबिलिटी है बेटा तो एक बार ये सवाल देख ज़रूर लो और कोशिश करो इसको अपने दिमाग में रखने की, ठीक है। एक पत्थर है, मास उसका दिया हुआ है आपको 50 ग्राम, समझा देती हूँ मैं, समझ में आ जाएगा, बहुत मुश्किल नहीं है। एक पत्थर है जिसका मास यहाँ पर आपको 50 ग्राम दिया हुआ है और उसको क्या करा है ना, एक रस्सी से बांध दिया है और अब रस्सी को ऐसे गोल गोल करके घुमा रहे हैं। तो जाहिर सी बात है बेटा, अगर हम रस्सी से पत्थर को बांधेंगे और रस्सी को ऐसे गोल गोल घुमाएंगे तो क्या होगा, रस्सी के दूसरे एंड पर जो पत्थर बंधा हुआ है, जो स्टोन बंधा हुआ है, वो स्टोन क्या आ जाएगा बेटा, एक मतलब motion में आ जाएगा और वो एक सर्कुलर पाथ के अलोंग ऐसे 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 करके मूव करने लग जाएगा, है कि नहीं। पत्थर लिया, रस्सी से बांधा, रस्सी को अब ऐसे गोल गोल घुमा रहे हो तो गोल गोल घुमाने से क्या होगा, रस्सी के दूसरे एंड पर जो पत्थर बंधा हुआ है ना बेटा, वो पत्थर एक सर्कुलर पाथ के अलोंग मूव करने लग जाएगा। यहाँ पर भी वही हुआ। अच्छा, उस सर्कुलर पाथ का रेडियस आपको यहाँ पर दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 50 सेंटीमीटर। 50 सेंटीमीटर आपको रेडियस दिया हुआ है, ठीक है। और फिर आपको ये भी दिया हुआ है कि वो स्टोन सर्कुलर पाथ के अलोंग किस यूनिफॉर्म स्पीड के साथ, अ, यू नो मूव कर रहा था, क्या थी उसकी यूनिफॉर्म स्पीड, तो 2 मीटर पर सेकेंड, ये भी आपको दिया हुआ है। निकालने के लिए क्या बोला गया है, एक्सेलरेशन ऑफ द स्टोन। तो बेटा यहाँ पर आपको निकालना होगा सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन। क्या निकालना होगा, सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन। अब सेंट्रिपिटल और सेंट्रीफ्यूगल का मतलब क्या होता है ये आपको अपकमिंग सेशंस में, लेक्चर्स में धीरे-धीरे करके पता चल जाएगा। अभी आप एकदम से परेशान मत होना इन वर्ड्स के लिए कि मैम सेंट्रिपिटल क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल क्या होता है, सब कुछ समझ में आएगा। बस अभी के लिए इतना समझ लो कि यहाँ पर तुम्हें निकालना होगा सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन, ठीक है। इस तरह के सवालों में बेटा जब एक्सेलरेशन निकालने के लिए बोला जाए तो हम क्या करते हैं, सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन ही निकालते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है बहुत आसान सा, वी स्क्वायर बाय आर। इसीलिए मैंने कहा था कि कोशिश करना सवाल को समझने की और उसको अपने दिमाग में बिठाने की, क्योंकि बहुत मुश्किल सवाल नहीं है। ऐसा लगता है पहली बार में कि मैम ये क्या है, पर बन जाते हैं। तो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन यहाँ पर कितना आ गया, मतलब फॉर्मूला क्या बन गया उसका, वी स्क्वायर बाय आर।
V यूनिफॉर्म स्पीड है जिसके साथ वो जो अपना ऑब्जेक्ट है वो सर्कुलर पाथ के अलोंग मूव कर रहा है, और आर क्या है, रेडियस है उस सर्कुलर पाथ का। इतना छोटू सा फॉर्मूला है, सारी तो दोनों वैल्यूज जो हैं आपको यहाँ पर दी हुई हैं, पुट कर दो वैल्यूज। तो वेलोसिटी कितनी है बेटा, स्पीड कितनी है, 2 मीटर पर सेकेंड, तो इसका स्क्वायर करना नहीं भूलेंगे अपन, 2 इंटू टू कर देंगे, ठीक है। रही बात रेडियस की, तो हाँ रेडियस यहाँ पर आपको अगेन कन्वर्जन यहाँ पर आपको करना होगा, सेंटीमीटर में दिया हुआ है, मीटर में कर, कर लो बेटा कन्वर्ट, तो पचास बाय सौ कर लो, कितना आ जाएगा, पॉइंट फाइव, लिख दो यहाँ पर रेडियस पॉइंट फाइव, और इसको सॉल्व कर लो, डेसिमल हटाओ, ऊपर आ जाएगा एक ज़ीरो, फाइव फोर ज़ा कितना होता है, ट्वेंटी फोर टू ज़ा एट, ये हो जाएगा eight metre पर सेकेंड स्क्वायर। इजी था, कोई दिक्कत कोई परेशानी? ये एक पत्थर लिया, रस्सी से बांध करके गोल गोल घुमा रहे हैं, तो वो जो पत्थर है वो एक सर्कुलर पाथ के अलोंग मूव करने लग गया with uniform speed 2 metre पर सेकेंड। रेडियस कितना है पाथ का, 50 सेंटीमीटर, मीटर में कन्वर्ट कर दोगे तो कितना आ जाएगा, मीटर में कन्वर्ट कर दोगे तो आ जाएगा 0.5 मीटर। निकालना है सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन, क्या फॉर्मूला होता है, V square by R. V कितना हो जाएगा, 2, स्क्वायर कर दो तो 2 इंटू टू, आर कितना हो जाएगा 0.5 मीटर्स, कितना आ जाएगा आपका आंसर 8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, ये देखो सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन यहाँ पर आ जाएगा 8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, चलो फिर आगे बढ़ते हैं और क्या। Next question, the distance time graph of a body. अच्छा अब देखो ग्राफ वाले सवाल आ गए, मैंने आपको पहले कहा था न्यूमेरिकल्स भी आज अपन को सॉल्व करने होंगे और ग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस भी सॉल्व करने होंगे। The distance time graph of a body coincides with the time axis. The body must be, मतलब एक ग्राफ आपको इमेजिन करने के लिए बोला जा रहा है। ग्राफ कौन सा है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ है, और बोला जा रहा है कि जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ है वो टाइम एक्सिस के साथ कॉन्साइड कर रहा है बेटा। कॉन्साइड का मतलब पता ना क्या होता है, एक के ऊपर एक ऐसे, तो ये टाइम एक्सिस हो गई और इसी के ऊपर ये ग्राफ आ गया, ये इसी के ऊपर ये ग्राफ आ गया। तो बताओ इस डिस्टेंस टाइम ग्राफ को देख करके आप क्या बोल सकते हो ऑब्जेक्ट के बारे में, क्या वो यूनिफॉर्म motion में है, क्या वो रेस्ट पर है, क्या उसका motion यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड है या क्या उसका motion यूनिफॉर्मली हम्म, अच्छा ये तो एक जैसे ऑप्शन हो गए, यूनिफॉर्मली रिटार्डेड कर दो यहाँ पर, चलो रिटार्डेड कर दो, ठीक है। तो ये चार ऑप्शंस आपको दिए गए दिए गए हैं, आपको बताना है कि चारों में से आप कौन सा ऑप्शन चूज करोगे इस तरह के डिस्टेंस टाइम ग्राफ के लिए, कि जो ग्राफ है वो टाइम एक्सिस के साथ ही क्या कर रहा है, कॉन्साइड कर रहा है। इसका मतलब क्या है, इस तरह का ग्राफ बेटा कब बनता है डिस्टेंस टाइम ग्राफ, जब ऑब्जेक्ट रेस्ट पर हो। देखो ना, समय आगे बढ़ता जा रहा है लेकिन समय के साथ क्या हो रहा है, डिस्टेंस तो वहीं का वहीं है। और अगर समय आगे बढ़ता जा रहा है और समय के साथ डिस्टेंस नहीं बदल रहा है ऑब्जेक्ट का, इसका मतलब क्या, वो रेस्ट पर है। ठीक, चल नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। The velocity time graph of a body is parallel to the time axis. The body is, अब वीटी ग्राफ की बात की जा रही है, टाइम एक्सिस के पैरेलल है, ये है टाइम एक्सिस पर, टाइम हमेशा अपन कहाँ लेते हैं, एक्स एक्सिस पर ही लेते हैं। डिस्टेंस, वेलोसिटी, स्पीड, आगे जाकर के एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ भी पढ़ोगे इलेवेंथ में, तो वो सब आप कहाँ लेते, लेते हो, वाई एक्सिस पर लेते हो, ठीक है। तो ये है वीटी ग्राफ, जैसा कि सवाल में बोला गया, और ये कैसा है, टाइम एक्सिस के पैरेलल में है। तो बताओ इस वीटी ग्राफ को देख करके आप ऑब्जेक्ट के बारे में क्या बोलोगे, क्या वो रेस्ट पर है, क्या उसके motion में यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, क्या एक्सेलरेशन है ही नहीं। ऑप्शन डी बोल रहा है कि नहीं, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, है तो एक्सेलरेशन लेकिन नॉन यूनिफॉर्म टाइप का है। तो अधिकतर बच्चे क्या करते हैं, उठा करके बोलते हैं कि अरे ma'am parallel to time axis rest पर है, रेस्ट पर है। बेटा ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ नहीं है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ यदि टाइम एक्सिस के साथ कॉन्साइड करे या उसके ऐसे पैरेलल हो जाए तो आप बोलोगे कि देखो समय तो आगे बढ़ रहा है लेकिन समय के आगे बढ़ने से क्या हो रहा है, डिस्टेंस तो वही का वही है, इसका मतलब ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है। बेटा ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ बिल्कुल भी नहीं है, ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है। कैसा हो रहा है velocity time graph, time axis के पैरेलल हो रहा है, मतलब कि टाइम तो आगे बढ़ रहा है, समय तो आगे बढ़ रहा है, पर वेलोसिटी कांस्टेंट बनी हुई है। मान लो कि यहाँ पर वेलोसिटी कितनी है, टेन मीटर पर सेकेंड है, तो समय आगे बढ़ता जा रहा है लेकिन वेलोसिटी उतनी की उतनी है। यहाँ पर भी टेन मीटर पर सेकेंड, यहाँ पर भी टेन मीटर पर सेकेंड, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, और समय आगे बढ़ रहा है लेकिन वेलोसिटी उतनी की उतनी बनी हुई है। इसका मतलब ये कतई नहीं है कि ऑब्जेक्ट रेस्ट पर होगा, ऑब्जेक्ट motion में है लेकिन कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ मूव कर रहा है, वेलोसिटी कांस्टेंट बनी हुई है। और अगर तो वेलोसिटी कांस्टेंट बनी होती है इसका मतलब क्या, वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही, और अगर वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही इसका मतलब क्या, अरे एक्सेलरेशन आएगा ही नहीं, पैदा ही नहीं होगा motion में। तो ऑप्शन सी मेरे हिसाब से अपन को मार्क करना चाहिए कि ऑब्जेक्ट हैविंग जीरो एक्सेलरेशन, की एक्सेलरेशन है ही नहीं क्योंकि वेलोसिटी यहाँ पर कैसी है, कांस्टेंट है। खत्म बात, रेस्ट मत बोलना, पिटाई कर दूंगी। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर ग्राफ दिए हुए हैं। Which of the following graphs represent a uniformly accelerated motion? बेटा यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड motion का मतलब पता है ना कि motion में एक्सेलरेशन तो है, कोई उस बात को जो है ना नकार नहीं सकता कि motion में एक्सेलरेशन नहीं है, अरे बिल्कुल है। लेकिन ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब क्या है कि throughout the motion acceleration uniform बना हुआ है, मतलब कि throughout the motion constant acceleration बना हुआ है। कि एक्सेलरेशन तो है, मतलब कि motion में ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी, वेलोसिटी चेंज तो हो रही है, बट वेलोसिटी चेंज हो रही है एट यूनिफॉर्म रेट। चेंज भी कैसी हो रही है, वेलोसिटी बढ़ रही है। बेटा यहाँ पर आपसे एक्सेलरेशन बोला है ना, रिटार्डेशन तो नहीं बोला। अगर रिटार्डेशन बोला होता तो हम, अ, केस कौन सा लेते कि वेलोसिटी कम हो रही है लेकिन यूनिफॉर्म रेट पर हो रही है। यहाँ पर है एक्सेलरेशन, इसका मतलब क्या कि वेलोसिटी चेंज हो रही है। कैसे चेंज हो रही है, वेलोसिटी बढ़ रही है, इंक्रीज हो रही है, पर कैसे इंक्रीज हो रही है, यूनिफॉर्म रेट पर इंक्रीज हो रही है, जिसके कारण जो एक्सेलरेशन है थ्रू आउट द motion वो कांस्टेंट बना हुआ है, यूनिफॉर्म बना हुआ है। तो इस केस के लिए वीटी ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा ऐसा स्ट्रेट लाइन ग्राफ। बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज होंगे जैसे कि मैं हो गई, क्यों ये नहीं मार्क करना है, क्योंकि ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ है बेटा, हमें वेलोसिटी टाइम ग्राफ चाहिए। Which of the following graph represent a uniformly accelerated motion? ये तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ की जो स्लोप है वो हमें स्पीड देती है। एक्सेलरेशन के बारे में हमको कहाँ से पता चलता है? एक्सेलरेशन के बारे में हमें पता चलता है वीटी ग्राफ की स्लोप से। याद आया कि नहीं आया? डिस्टेंस टाइम ग्राफ की स्लोप हमें देती है स्पीड, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ की स्लोप हमें देती है वेलोसिटी, और वेलोसिटी टाइम ग्राफ की स्लोप हमें देती है एक्सेलरेशन। तो यहाँ पर एक्सेलरेशन के बारे में पता करना है, इसलिए डिस्टेंस टाइम ग्राफ से काम नहीं चलेगा, ना ये ना ये। बचा कौन? सी और डी, क्योंकि वही क्या है, आप बोल सकते हो कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ है। और वेलोसिटी टाइम ग्राफ में भी कौन सा, ये वाला, कि देखो वेलोसिटी देखो क्या हो रही है, ग्राफ देखो ना कैसा बन रहा है, स्ट्रेट लाइन ग्राफ बन रहा है, मतलब कि वेलोसिटी समय के साथ साथ क्या हो रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही ना वेलोसिटी समय के साथ साथ, मतलब एक्सेलरेशन पॉजिटिव वाला होगा। और ये स्ट्रेट लाइन मिलने का मतलब क्या है कि वेलोसिटी यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ रही है, यानी कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट रहेगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट। अच्छा ये तो उसका हो गया explanation. Next question, which of the following graphs represent a body at rest? कौन सा ऐसा ग्राफ है बेटा जो हमको बताएगा कि बॉडी रेस्ट पर है? तो ये वाला तो होने से रहा, क्योंकि ये तो अपन ने अभी अभी देखा कि अगर वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसा हो जाए, पैरेलल टू टाइम एक्सिस हो जाए, इसका मतलब क्या कि समय तो आगे बढ़ रहा है लेकिन वेलोसिटी कांस्टेंट बनी हुई है। तो वेलोसिटी कांस्टेंट है, इसका मतलब क्या कि ऑब्जेक्ट motion में है, तो ये तो नहीं होने वाला।
यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ, यहाँ पर तो अलग ही खिचड़ी पक रही है। यहाँ पर तो देखो डिस्टेंस ही कम होता जा रहा है समय के साथ साथ। क्या है ये, कुछ भी है। ये क्या है बेटा, डिस्टेंस टाइम ग्राफ है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ उस ऑब्जेक्ट के लिए जो रेस्ट पर होता है वो कैसा बनता है, पैरेलल टू टाइम एक्सिस। लेकिन ये पैरेलल टू टाइम एक्सिस नहीं है, मतलब ये भी गलत है, ये भी गलत है। बचा कौन सा, option C, velocity time graph. आप बोलोगे कि मैम वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसे, बेटा मैं आपको सारे केसेस बता चुकी हूँ ना वेलोसिटी टाइम ग्राफ के। हमने आई गेस पांच केसेस देखे थे वेलोसिटी टाइम ग्राफ के, है ना? नहीं वेलोसिटी टाइम, हाँ नहीं, छह केसेस अपन ने देखे थे वेलोसिटी टाइम ग्राफ के और पांच केसेस देखे थे शायद स्पीड टाइम ग्राफ के, है ना। देखो तो यहाँ पर क्या है, ये वीटी ग्राफ है और ये देखो ग्राफ कैसा है, कोइंसाइड कर रहा है टाइम एक्सिस के। ग्राफ कैसा है, वीटी ग्राफ कोइंसाइड कर रहा है टाइम एक्सिस के, मतलब कि समय आगे बढ़ रहा है लेकिन वेलोसिटी तो जीरो बनी हुई है। देखो ना वेलोसिटी यहाँ पर क्या बनी हुई है, जीरो। तो अगर समय के आगे बढ़ने के साथ साथ वेलोसिटी यदि जीरो बनी रहे, इसका मतलब क्या कि ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है। तो ऑप्शन सी को मार्क करेंगे, ठीक है। चलो next, a body P moves with uniform velocity and another body Q moves with uniform retardation. The correct velocity time graph for the two bodies is. यहाँ पर आपको बेटा एक ग्राफ में दो बॉडीज के motion के बारे में बताना होगा, मतलब एक ही ग्राफ एक ही रहेगा लेकिन उस एक ग्राफ में आपको दो ऑब्जेक्ट या दो बॉडीज के motion के बारे में बताना होगा। जो बॉडी पी है वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ जा रही है। देखो पहली बात तो ये कि जितने भी यहाँ पर ग्राफ है बेटा वो कैसे हैं, वीटी ग्राफ है। तो आपके लिए एक चीज़ तो आसान हो गई, ठीक है, कि सारे के सारे कैसे वीटी ग्राफ है। जो बॉडी पी है वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ चल रही है, तो आप खुद ही बताओ बेटा यूनिफॉर्म वेलोसिटी है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी का मतलब क्या होता है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी का मतलब क्या है बेटा, देखो यहाँ पे। और दूसरा क्या है, body Q moves with uniform retardation. Retardation का मतलब क्या है कि वेलोसिटी कम होती जा रही है। भाई रिटार्डेशन मतलब नेगेटिव एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन नेगेटिव कब होता है, जब फाइनल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी से छोटी हो जाए। फाइनल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी से छोटी कब होती है, जब वेलोसिटी motion के दौरान कम होती जाए, होती जाए, होती जाए। तो तुम देखो वो वाला ग्राफ जिसमें कि जो क्यू बॉडी है उसका आ, मतलब वो वाला वीटी ग्राफ क्यू बॉडी के लिए जिसकी जो स्लोप है वो नीचे आ रही है, मेरे ख्याल से ये ये देखो, ये ये सही है बिल्कुल। ये देखो जो स्लोप है क्यू बॉडी की, मतलब क्यू बॉडी का जो वीटी ग्राफ है, जो उसकी स्लोप है वो देखो कुछ इस तरीके से नीचे आ रही है। नीचे आने का मतलब क्या है? नीचे आने का मतलब ये है कि इनिशियली क्यू बॉडी की कुछ ना कुछ वेलोसिटी तो रही होगी। मान लो कि कितनी थी वेलोसिटी, 100 मीटर पर सेकेंड थी इनिशियली। क्यू बॉडी की वेलोसिटी कितनी थी? 100 मीटर पर सेकेंड। अब क्या हो रहा है देखो, समय आगे बढ़ता जा रहा है और वेलोसिटी देखो कम होती जा रही है। मान लो कि जब बॉडी यहाँ पहुंची तो उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई? 10 मीटर पर सेकेंड। तो इनिशियली कितनी थी? 100 मीटर पर सेकेंड। अब कितनी होगी कुछ समय बाद? 10 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पर फाइनल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी से छोटी हो जाएगी, मतलब कि क्या होगा? रिटार्डेशन। तो 100% बेटा ये वाला तो पॉइंट बिल्कुल सही है, ये वाला पॉइंट बिल्कुल सही है, मतलब कि जो क्यू बॉडी है उसका जो वीटी ग्राफ है उसकी स्लोप ऐसी होनी चाहिए। इस ग्राफ में क्या है? इस ग्राफ में तो बोला गया है कि जो बॉडी पी है उसकी जो वीटी ग्राफ की स्लोप है वो ऐसी होनी चाहिए, गलत है ये। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है? क्यू जो बॉडी है उसकी वीटी ग्राफ की स्लोप ऐसी दी हुई है, ऊपर जा रही है, ऊपर नहीं जाएगी बेटा नीचे जाएगी, ये भी गलत है। अब बचा क्या? बचा है आपका A N C. A N C में से अब आपको एक चूज करना है, ठीक है। आ, हाँ जी, तो हम कहाँ थे हम? अच्छा हाँ यहाँ थे। बॉडी पी के बारे में क्या बोला जा रहा है? यूनिफॉर्म वेलोसिटी की वेलोसिटी यूनिफॉर्म है, कांस्टेंट बनी हुई है। तो बेटा कांस्टेंट वेलोसिटी के लिए वीटी ग्राफ क्या होता है कि समय आगे बढ़ रहा है लेकिन जो ऑब्जेक्ट है उसकी वेलोसिटी यूनिफॉर्म है, कांस्टेंट बनी हुई है, तो पैरेलल टू टाइम एक्सिस है ना। तो ये देखो पी बॉडी के लिए वीटी ग्राफ की स्लोप कैसी होगी? पैरेलल टू टाइम एक्सिस। तो ये बिल्कुल सही है, है ना। यहाँ पर क्या बताया जा रहा है? यहाँ पर बताया जा रहा है कि वेलोसिटी बढ़ रही है। इस वाले ग्राफ में भी आप बोलोगे कि मैम क्यू बॉडी की तो जो स्लोप है वो तो सही है, नीचे आ रही है, लेकिन पी बॉडी की गलत क्यों? क्योंकि बेटा पी बॉडी की यहाँ पर स्लोप क्या बता रही है कि वेलोसिटी बढ़ रही है, वेलोसिटी यहाँ पर इंक्रीज हो रही है। लेकिन सवाल में क्या बोला जा रहा है कि पी यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ बढ़ रही है, मतलब जो पी बॉडी है वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ चल रही है, वेलोसिटी यूनिफॉर्म है, कांस्टेंट है, तो उसके लिए वीटी ग्राफ कैसा होगा? पैरेलल टू टाइम एक्सिस। तो ऑप्शन ए को मार्क करेंगे अपन, ठीक है। चलो, Body P moves with uniform velocity, therefore velocity time graph is a straight line parallel to the time axis. Body Q moves with uniform retardation, therefore velocity time graph of Q is a straight line with negative slope. ठीक है, चलो next, a body A starts from rest and moves with a uniform acceleration along a straight line होगा ये, ये होगा बेटा स्ट्रेट लाइन, ठीक है। एक बॉडी है जो रेस्ट से स्टार्ट हो रही है बेटा, रेस्ट से स्टार्ट होने का मतलब क्या है, जो भी आप ग्राफ बनाओगे वो ओरिजिन से स्टार्ट होगा, and moves with uniform acceleration. Uniform acceleration का मतलब क्या है कि थ्रू आउट द motion velocity बढ़ रही है लेकिन यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ रही है, जिसके कारण जो एक्सेलरेशन है बेटा वो motion में कांस्टेंट रहेगा, यूनिफॉर्म रहेगा, ठीक है। अनदर बॉडी भी, अच्छा ये यहाँ पर भी वही दो बॉडी वाला केस हो गया कि एक ग्राफ में आपको दोनों बॉडीज के motion के बारे में बताना होगा। जो बॉडी ए है वो रेस्ट से स्टार्ट हो रही है, इसका मतलब क्या कि उसका जो ग्राफ होगा वीटी ग्राफ वो ओरिजिन से स्टार्ट होगा। प्लस क्या बोला जा रहा है कि वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में है, मतलब कि वेलोसिटी क्या होगी, बढ़ेगी but at constant rate, but at constant rate, या आप बोल सकते हो कि यूनिफॉर्म रेट, यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ेगी। तो बेटा ऐसे के लिए, ऐसे के लिए इस केस के लिए वीटी ग्राफ कैसा बनेगा, मतलब कि ऑब्जेक्ट रेस्ट से शुरू हुआ है, मतलब जो ग्राफ है उसका वो ओरिजिन से शुरू होगा। फिर motion कैसा हो रहा है, motion में वेलोसिटी बढ़ रही है लेकिन यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ रही है, तो स्लोप कहाँ जाएगी, ऊपर जाएगी, और कैसी होगी, स्ट्रेट लाइन होगी। क्यों? क्योंकि वेलोसिटी बढ़ रही है इसलिए स्लोप ऊपर जाएगी, यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ रही है इसका मतलब स्लोप कैसी होगी, स्ट्रेट लाइन होगी। तो कुछ इस तरीके से ये बन जाएगा वीटी ग्राफ कि रेस्ट से शुरुआत हुई है, इसका मतलब क्या कि ओरिजिन से ग्राफ स्टार्ट होगा, वेलोसिटी बढ़ रही है इसका मतलब स्लोप ऊपर जाएगी, यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ रही है इसका मतलब क्या कि स्ट्रेट लाइन आपको यहाँ पर मिलने वाली है slope. Another body B has some initial velocity. अब दूसरी बॉडी है बेटा बी जिसकी कुछ ना कुछ इनिशियल वेलोसिटी है, और ये बात मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि जब भी अपन बोलते हैं कि दूसरी बॉडी है जिसकी कुछ ना कुछ इनिशियल वेलोसिटी है, तो जब अगर बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी कुछ होती है, मतलब कि नॉन जीरो होती है, तो बेटा ग्राफ ओरिजिन से स्टार्ट नहीं होता। वही ग्राफ ओरिजिन से स्टार्ट होता है जिसकी वेलोसिटी इनिशियली जीरो हो, मतलब कि बॉडी पहले रेस्ट पर हो, और जिस ऑब्जेक्ट की velocity, initial velocity non zero हो, तो उसका ग्राफ ओरिजिन से स्टार्ट नहीं होगा, थोड़ा सा ऊपर से स्टार्ट होगा वाई एक्सिस से, ठीक है। And moves with larger acceleration that that of A, यानी कि जो बॉडी बी है वो इनिशियली उसकी कुछ ना कुछ वेलोसिटी रही होगी, फिर वो वेलोसिटी बढ़ती गई होगी लेकिन यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ी होगी, यानी कि उसके भी motion में क्या होगा, कांस्टेंट एक्सेलरेशन होगा। तो बेटा इस केस में ग्राफ कैसा बनेगा, वीटी ग्राफ ऐसा बनेगा। देखो ओरिजिन से शुरुआत नहीं हुई है क्योंकि यहाँ पर बोला गया है कि इनिशियल वेलोसिटी उसकी कुछ तो है, जीरो नहीं है, इसलिए ग्राफ थोड़े ऊपर से स्टार्ट हो। सपोज उसकी इनिशियली वेलोसिटी कितनी रही होगी, पाँच मीटर पर सेकेंड रही होगी। फिर क्या हुआ, वेलोसिटी बढ़ी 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 तो स्लोप कहाँ जाएगी, ऊपर जाएगी, और कैसी होगी, स्ट्रेट लाइन। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बोला जा रहा है ना, देखो एक्सेलरेशन है, लार्जर एक्सेलरेशन है देन ए, मतलब एक्सेलरेशन तो है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, तो इसलिए क्या होगा, स्लोप ऊपर जाएगी और स्ट्रेट लाइन मिलेगी। लेकिन यहाँ पर अब क्या है, एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि बी will, बी ऑब्जेक्ट का जो motion है उसमें जो एक्सेलरेशन है वो ए ऑब्जेक्ट के motion की एक्सेलरेशन से ज्यादा है। ये बात मैंने आपको पिछले वाले, अ, सेशन में भी बताई थी डिस्टेंस टाइम ग्राफ के केस में बताई थी कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ में स्लोप जितनी खड़ी होती है बेटा, स्पीड उतनी ज़्यादा होती है, है ना। डिस्टेंस टाइम ग्राफ की हमें स्लोप क्या देती है? डिस्टेंस टाइम ग्राफ की स्लोप हमें देती है स्पीड। तो मान लो कि आपसे दो ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस टाइम ग्राफ की बात की जा रही है कि मान लो ये ऑब्जेक्ट ए है, ये ऑब्जेक्ट बी है और इन दोनों के डिस्टेंस टाइम ग्राफ कुछ ऐसे दिए हुए हैं। तो बताओ इन दोनों में से किसकी स्पीड ज़्यादा है? तो आप क्या बोलोगे? ऑब्जेक्ट ए की। क्यों? क्योंकि जो उसका डिस्टेंस टाइम ग्राफ है बेटा उसकी स्लोप खड़ी है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ की स्लोप हमें क्या देती है? स्पीड। तो जिस भी डिस्टेंस टाइम ग्राफ की जो स्लोप है वो खड़ी होगी, उसकी स्पीड होगी ज़्यादा। देखो तो बी की जो स्लोप है वो लेटी हुई है, ए की खड़ी हुई है। तो distance time graph for object A की जो स्लोप है वो खड़ी हुई है ज़्यादा, इसलिए उसकी स्पीड क्या होगी? ज़्यादा होगी। वैसा ही कुछ वेलोसिटी टाइम ग्राफ में भी होता है कि जिस ऑब्जेक्ट के वेलोसिटी टाइम ग्राफ की स्लोप जितनी ज़्यादा खड़ी रहती है उसका एक्सेलरेशन उतना ही ज़्यादा। जैसे कि यहाँ पर मान लो कि दो ऑब्जेक्ट की बात हो रही है, दोनों के वीटी ग्राफ बनाए हुए हैं, दोनों के वीटी ग्राफ बनाए हुए हैं, एक ऑब्जेक्ट है एक्स और एक है वाई। तो बताओ इन दोनों में एक्सेलरेशन ज़्यादा किसका होगा? बेटा वीटी ग्राफ की स्लोप आपको क्या देती है? एक्सेलरेशन। तो जिस ऑब्जेक्ट के वीटी ग्राफ की स्लोप जितनी खड़ी होगी उसका एक्सेलरेशन उतना ज़्यादा। तो देखो ये जो x है, ये जो x है ऑब्जेक्ट या बॉडी, उसके वीटी ग्राफ की जो स्लोप है बेटा वो खड़ी हुई है as compared to the slope of VT graph of Y body. ये है वाई बॉडी की वीटी ग्राफ की स्लोप, ये है एक्स बॉडी के वीटी ग्राफ की स्लोप। एक्स बॉडी के वीटी ग्राफ की स्लोप बेटा खड़ी है ना, मतलब कि एक्स का एक्सेलरेशन ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू बी। यहाँ पर ए और बी की बात चल रही है कि बी का जो एक्सेलरेशन है वो ए से ज़्यादा है, इसका मतलब क्या, जो बॉडी ए होगी ना बेटा, जो बॉडी ए होगी उसके वीटी ग्राफ की स्लोप खड़ी होगी। सॉरी बॉडी नहीं, बॉडी बी। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि बॉडी बी का एक्सेलरेशन बॉडी ए से ज़्यादा है, यानी कि बॉडी बी के वीटी ग्राफ की जो स्लोप होगी ना बेटा वो ज़्यादा खड़ी होगी कुछ इस तरीके से, और ए की स्लोप ऐसे होगी। वैसे भी आप बोलोगे कि मैम यहाँ से क्यों, अरे बेटा एक और कंडीशन तो ये भी है ना बी के साथ कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो नहीं है, नॉन जीरो है, प्लस उसका एक्सेलरेशन भी ज़्यादा है, इसका मतलब क्या, उसकी जो स्लोप होगी वो ज़्यादा खड़ी होगी लाइक दिस। जो ए है वो रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है, तो बताओ ऐसा ग्राफ तुमको कहाँ मिल रहा है? ऐसा ग्राफ तुमको देखने को मिल रहा है ऑप्शन सी में। इसका मतलब क्या, इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन ए क्यों नहीं होगा? ऑप्शन ए में देखो क्या बोला जा रहा है, ए की जो, ए का जो ग्राफ है, वीटी ग्राफ, वो ओरिजिन से स्टार्ट ही नहीं हुआ। बेटा सवाल खुद बोल रहा है कि ए रेस्ट से शुरू हो रहा है, तो उसका जो ग्राफ है बेटा वो ओरिजिन से शुरू होना चाहिए, जो नहीं हो रहा है। तो मतलब ये तो पहले ही उसमें गलत हो गया, बी को तो देखो ही मत तुम। ऑप्शन बी क्या बोल रहा है? ऑप्शन बी फिर भी ठीक है, है ना, ऑप्शन बी फिर भी ठीक है कि ए का जो ग्राफ है वो ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा है, बी का जो ग्राफ है क्योंकि उसकी इनिशियल वेलोसिटी नॉन जीरो है इसलिए ओरिजिन से स्टार्ट नहीं हो रहा है। आप बोलोगे कि मैम फिर ये भी तो हो सकता है ना, नहीं ये नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता पूछो, क्योंकि जो दूसरी कंडीशन दी हुई है बेटा वो इस ग्राफ में फुलफिल नहीं होती। दूसरी कंडीशन क्या है कि बी का एक्सेलरेशन ज्यादा होना चाहिए एज कंपेयर टू ए। इसका मतलब क्या कि बी का जो वीटी ग्राफ की स्लोप है उसको ज्यादा खड़े होना चाहिए एज कंपेयर टू ए की स्लोप। लेकिन यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो ऑलमोस्ट एक ही बराबर खड़ी हुई है, मतलब यहाँ पर तो एक्सेलरेशन सेम हो सकता है, सेम नहीं होना चाहिए, बी का ज्यादा होना चाहिए ए से, इसकी स्लोप खड़ी होनी चाहिए जो नहीं है, इसलिए ये ग्राफ नहीं होगा। सी भी गलत, मतलब डी भी गलत है, बचा कौन सा सी, उसी को मार्क करेंगे, आगे बढ़ेंगे। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं बच्चों। A body starts from rest and moves with uniform acceleration of this much. What is its velocity after 10 seconds? Rest से बॉडी शुरू हो रही है, मतलब वेलोसिटी जीरो होगी, इनिशियल वेलोसिटी। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कितना आ गया, 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का। 10 सेकेंड्स बाद उसकी वेलोसिटी पूछी गई है, तो वही फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion लगा सकते हैं, v is equals to u plus a t। V निकालना है, u की जगह पे रख देंगे 0, a की जगह पे क्या रख देंगे 5, और टाइम की जगह पे 10, तो v कितना आ जाएगा 50 मीटर पर सेकेंड। ये तो बिल्कुल पहले वाले सवाल जैसा ही है, बहुत ही बेसिक सवाल है, आई होप ये आपसे बन गया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं बेटा, ये उसी का सोल्यूशन है, ठीक है। The distance traveled by a body in time t is given by this. How is the formula modified when the body starts from rest? Second equation of motion दी हुई है, आपसे पूछा जा रहा है कि ये फॉर्मूला कैसे मॉडिफाई होगा अगर बॉडी रेस्ट से शुरू हो। रेस्ट से शुरू होने का मतलब क्या है कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, और अगर इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो गई बेटा तो ये जो टर्म है सेकेंड इक्वेशन ऑफ motion का यूटी, ये खुद पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा, यानी कि फॉर्मूला कैसे मॉडिफाई हो जाएगा, s is equals to half A T square. यही आपसे पूछा गया है कि how is the formula modified when body starts from rest. तो अगर बॉडी रेस्ट से शुरू होगी तो यूटी टर्म पूरा जीरो हो जाएगा, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, s is equals to half A T square.
नेक्स्ट पार्ट क्या है? How is the formula modified when the motion of the body is uniform? अगर बॉडी का motion ही यूनिफॉर्म हो गया बेटा तो फिर ये जो फॉर्मूला है ये कैसे मॉडिफाई होगा? यूनिफॉर्म motion का मतलब क्या है? कांस्टेंट स्पीड, कांस्टेंट वेलोसिटी, और अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो फिर एक्सेलरेशन पैदा ही नहीं होगा, और अगर एक्सेलरेशन पैदा नहीं हुआ, एक्सेलरेशन जीरो है बेटा, तो इस बार ये वाला टर्म पूरा होगा और फॉर्मूला मॉडिफाई होके हो जाएगा S is equals to U T. Normal जो speed is equals to distance by time का फॉर्मूला होता है ना, उसमें आप क्या करो, इसको यहाँ ले जाओ तो डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, स्पीड इनटू टाइम, यही तो है, distance is equals to speed into time. तो अगर यूनिफॉर्म motion है तो क्या होगा, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, मतलब यूनिफॉर्म motion है इसका मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट है, वेलोसिटी यदि कांस्टेंट है वो चेंज नहीं होगी तो काय का एक्सेलरेशन, जीरो एक्सेलरेशन, तो ये वाला टर्म क्या होगा फिर जीरो हो जाएगा। तो फॉर्मूला मॉडिफाई होकर क्या बन जाएगा, S is equals to U T, distance is equals to initial velocity into time. कोई कैलकुलेशन नहीं करनी थी यहाँ पर मुन्नो, ठीक है। चलो, A body is thrown vertically upwards with a velocity of 98 meter per second. If g is 9.8 meter per second square, when will it reach its highest point? What will be its maximum height? Body को बेटा ऊपर फेंका गया है कितनी इनिशियल वेलोसिटी के साथ, 98 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी के साथ। जाहिर सी बात है एक मैक्सिमम हाइट को अटेन करने के बाद वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, मतलब फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो। कुछ चीज़ें बेटा अंडरस्टूड होती हैं कि अगर ऑब्जेक्ट को नीचे से ऊपर फेंका गया है तो किचन, किसी ना किसी इनिशियल वेलोसिटी के साथ ऑब्जेक्ट ऊपर गया होगा और एक मैक्सिमम हाइट को अटेन करने के बाद उसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गई होगी। तो इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पर आपको गिवन है, फाइनल वेलोसिटी अपने दिमाग से लगाओ क्या होगी, जीरो होगी। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या लेने को देखो इस बार बोला हुआ है, g is equals to 9.8 metre per second square. अब साइन तुम लोग बताओगे नेगेटिव लें या पॉजिटिव लें, motion में एक्सेलरेशन का डायरेक्शन क्या होगा, नीचे। बॉडी जहां कहाँ रही है, ऊपर जा रही है, यानी कि यहाँ पर स्मॉल जी की वैल्यू नेगेटिव होगी, ठीक है। स्मॉल जी की वैल्यू अपन पॉजिटिव में कब लेते हैं, ये पॉजिटिव कब होता है, जब ऑब्जेक्ट आता है नी-, ऊपर से नीचे, और जब ऑब्जेक्ट नीचे से ऊपर जा रहा होता है, नीचे से ऊपर, ठीक है, तो स्मॉल जी की जो वैल्यू बेटा वो अपन नेगेटिव में रखते हैं, है ना। ये पहले वाले अपन ने एक सवाल में भी ऐसे ही किया था। पूछा क्या जा रहा है कि मैक्सिमम किस हाइट तक पहुंचेगा और मैक्सिमम हाइट तक पहुंचने में उसको टाइम कितना लगेगा, व्हेन विल इट रीचेस, तो टाइम कितना लगेगा। तो एक काम करो ना, सबसे पहले तो तुम थर्ड इक्वेशन ऑफ motion लगा लो, उससे तुम्हारे पास एच आ जाएगा, एच आ जाएगा तो फिर तुम सेकेंड इक्वेशन ऑफ motion का इस्तेमाल करके टाइम निकाल सकते हो, है कि नहीं। या टाइम निकालने के लिए तुम फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion भी लगा सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है।
V is equals to U plus G T. V तो ज़ीरो हो जाना है, u कितना है 98 metre per second plus small g की वैल्यू कितनी रखनी है, minus nine point eight metre per second into time कर दो। एक काम करो, 98 को राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड ले आओ तो वो प्लस 98 से माइनस 98 हो जाएगा। Minus ninety eight is equals to minus nine point eight into T. इसको भी यहाँ ले जाओ तो ये यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में यहाँ पर आकर के डिवीजन में आ जाएगा, तो minus ninety eight by minus nine point eight is equals to T. Negative से नेगेटिव कटा, डेसिमल हटाओ, ऊपर आ जाएगा एक जीरो। नाइन्टी एट टेन का कितना होता है नाइन एट्टी, तो टाइम कितना आ जाएगा, टाइम आ जाएगा आपका 10 सेकेंड्स। ठीक है, अब एक काम करो, क्या करोगे, h निकालने के लिए थर्ड इक्वेशन ऑफ motion लगा लो। V square minus U square is equals to two G H. V तो ज़ीरो हो जाएगा, गोली मारो उसको, ठीक है। माइनस यू कितना है बेटा, u है 98 मीटर पर सेकेंड, इसका स्क्वायर करना नहीं भूलना। टू इंटू जी की वैल्यू क्या रखेंगे, माइनस नाइन पॉइंट एट, और h तो निकालना ही है। अब इसको सॉल्व करो, minus ninety eight into ninety eight, ये टू जी को भी यहाँ ले आओ डिनोमिनेटर में, कितना हो जाएगा two into minus nine point eight is equals to H. Negative से नेगेटिव कट जाएगा, डेसिमल हटाओ, ऊपर आ जाएगा एक ज़ीरो। ये 98 से ऊपर वाला 98 कट जाएगा, ये 2 से कटेगा, टू टू ज़ा फोर, टू नाइन ज़ा एटीन, ज़ीरो। तो हाइट कितनी आ जाएगी, 490 मीटर्स आ जाएगी। कोई दिक्कत, कोई समस्या? Simple third equation of motion लगाई, v square minus U square is equals to two G H. तो v तो अपना ज़ीरो है, u की जगह पे क्या रख देंगे, 98 का स्क्वायर कर देंगे, टू इंटू जी की जगह पे क्या रखेंगे, माइनस नाइन पॉइंट एट और एच मल्टीप्लाई कर देंगे। पूरे को सॉल्व करेंगे बेटा कितना आंसर आ जाएगा, h is equals to four ninety metres. और, अ, टाइम कितना लगेगा उसको ऊपर जाने में, मैक्सिमम हाइट इतनी अटेन करने में 10 सेकेंड। ठीक है, ये उसी का पूरा सोल्यूशन है, आप चाहो तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नो प्रॉब्लम। आगे बढ़ते हैं। The velocity time graph of body is represented as shown in the figure. Calculate the distance traveled by the body in 5 seconds. 5 seconds में बेटा उसने कितना डिस्टेंस कवर कर लिया होगा आपको वो निकालना है। देखो ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, दिख रहा है आपको, एक्स एक्सिस पर टाइम है और वाई एक्सिस पर क्या है, वेलोसिटी, वो भी मीटर पर सेकेंड में। निकालना क्या है आपको, डिस्टेंस ट्रैवल्ड है। मान लो कि एक ऑब्जेक्ट है बेटा जो रेस्ट से शुरू हो रहा है और कहाँ तक पहुँच गया है, 5 सेकेंड्स के टाइम इंटरवल में। देखो टाइम किसमें लिया हुआ है, सेकेंड्स में लिया हुआ है, ठीक है। तो 5 सेकेंड के टाइम इंटरवल में वो रेस्ट से शुरू होकर के कहाँ पहुँच गया है, पॉइंट ए तक पहुँच गया है। पॉइंट ए पर ज़रा देखो उसकी वेलोसिटी कितनी है, पॉइंट ए पर उसकी वेलोसिटी है 10 मीटर पर सेकेंड। आप बोलोगे कि मैम आपको कैसे पता चला कि ऑब्जेक्ट ने रेस्ट से शुरू करा है, क्योंकि बेटा ग्राफ देखो कहाँ से शुरू हो रहा है, ओरिजिन से, मतलब कि इनिशियली उसकी वेलोसिटी जीरो रही होगी। पाँच सेकंड के बाद जब वो पॉइंट ए पर पहुंचा तो उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, टेन मीटर पर सेकेंड हो गई। इतनी तो जानकारी हमको ग्राफ को देख कर के ही मिल गई। और हाँ, ग्राफ कैसा है, स्ट्रेट लाइन है, इसका मतलब क्या कि वेलोसिटी बढ़ी तो है लेकिन यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ी है, मतलब कि एक्सेलरेशन क्या होगा, through out the motion constant रहेगा। लेकिन हमसे यहाँ पर एक्सेलरेशन की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पर हमसे बोला जा रहा है कि calculate the distance travel by the body in five seconds. तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ की जो स्लोप होती है वो हमको एक्सेलरेशन देती है, और वेलोसिटी टाइम ग्राफ के नीचे का जो एरिया होता है वो हमको डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट देता है, और वही हमको निकालना है। तो बेसिकली हम क्या करेंगे बेटा, पॉइंट ए से हम क्या करेंगे, एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देंगे on the time axis, point A से, क्योंकि देखो पाँच सेकेंड्स के बाद आप बोलोगे कि मैम पॉइंट ए से ही हमने ड्रॉप क्यों करा परपेंडिकुलर, यहाँ से भी तो कर सकते थे ना, यहाँ से भी तो कर सकते थे, नहीं कर सकते थे बुड़बक। क्यों नहीं कर सकते थे? क्योंकि बोला जा रहा है कि पाँच सेकेंड्स में उसने कितना डिस्टेंस कवर किया है, आपको वो निकालना है। तो पाँच सेकेंड्स में बेटा ऑब्जेक्ट पहुंच कहाँ गया, पॉइंट ए पर पहुंचा ना पाँच सेकेंड्स में। तो पॉइंट ए से ही क्या करोगे, निकालोगे परपेंडिकुलर, गिराओगे कहाँ, टाइम एक्सिस पर। तो ये जो है बे-, बेटा आपको पूरा एक राइट एंगल ट्रायंगल बनता हुआ दिख गया होगा। हमको क्या करना है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ के नीचे का एरिया निकालना है, पर एरिया डिफाइन तो हम कर लें, कैसे करेंगे? तो पाँच सेकंड्स बाद ऑब्जेक्ट आ जाएगा पॉइंट ए पर, तो पॉइंट ए से ही क्या करेंगे, एक परपेंडिकुलर गिरा देंगे। अब बन गया है क्या, एक राइट एंगल ट्रायंगल। इसका निकालेंगे एरिया तो क्या आ जाएगा, एरिया अंडर वीटी ग्राफ, जो हमें क्या दे देगा, डिस्टेंस दे देगा। तो राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालते हैं बेटा, half into base into height. Base किसके बराबर हो जाएगा, यहाँ पर देखो ये, ये हाइट है बेटा, दूसरे कलर से बताती हूँ, ये हाइट है अपने, अ, राइट एंगल ट्रायंगल की, और ये क्या है, बेस है। तो बेस कहाँ से नापेंगे, टाइम एक्सिस से। देखो ज़रा कितना आ जाएगा बेस, यहाँ से लेकर के यहाँ तक बेस कितना हो जाएगा, बेस कहाँ से नाप रहे हैं, टाइम एक्सिस से, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक बेस कितना हो जाएगा, पाँच के बराबर। तो बेस की जगह पे क्या रखेंगे, पाँच, और हाइट की जगह पे क्या रखेंगे, हाइट कहाँ से नापेंगे बेटा, हाइट अपन नापेंगे वाई एक्सिस से। बेस नाप रहे हैं एक्स एक्सिस से, टाइम एक्सिस से, और हाइट कहाँ से नापेंगे, वाई एक्सिस से। तो देखो ज़रा, जब ऑब्जेक्ट ए पॉइंट पर पहुंचा तो उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, टेन मीटर पर सेकेंड। मतलब कि ये जो हाइट है बेटा, ये जो हाइट है वो कितने के बराबर हो गई, टेन के। हाइट कितने के बराबर हो गई, टेन के बराबर हो गई। भाई ये हो गया पाँच के बराबर, ये हो गया कितना, दस के बराबर। तो करो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये काट दो, टू से कटेगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव मीटर्स बेटा क्या आ जाएगा, एरिया अंडर वीटी ग्राफ, मतलब कि डिस्टेंस कवर्ड कितना आ गया इन फाइव सेकेंड्स, ट्वेंटी फाइव मीटर्स।
Clear? Area under VT graph निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? सबसे पहले एक एरिया डिफाइन करेंगे। डिफाइन करने के लिए हम क्या करते हैं, एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं। कहाँ से ड्रॉप करेंगे? एट पॉइंट ए। क्यों? क्योंकि पाँच सेकंड्स के बाद ऑब्जेक्ट कहाँ पहुँच जाएगा? पॉइंट ए पर ही पहुँचेगा। तो वहाँ से हमने ड्रॉप करा परपेंडिकुलर, ये क्या बन गया? राइट एंगल ट्रायंगल। निकालेंगे इसका एरिया कैसे निकालते हैं? Half into base into height. Base कहाँ से नापेंगे? टाइम एक्सिस से। हाइट कहाँ से नापेंगे? वाई एक्सिस से। तो हाइट आ जाएगी टेन, बेस आ जाएगा पाँच, रख देंगे सारी वैल्यूज, तो कितना आ जाएगा एरिया? Twenty five metres. सॉर्टेड। चलो आगे बढ़ते हैं। Draw diagram to represent the direction of a motion of a body moving along a circular path, justify why such motion is accelerated motion. यार ये ना यूनिफॉर्म, मतलब ये सर्कुलर motion का सवाल है और अभी तक अपन ने सर्कुलर motion एज सच पढ़ा नहीं है। मतलब आ, क्या बोलेंगे, वैसे पढ़ा है अपन ने सर्कुलर motion के बारे में, लेकिन प्रॉपरली उसका एक सेशन नहीं आया है आपके पास सर्कुलर motion का, है ना। तो वो आएगा आपके पास अगले, मतलब नेक्स्ट डे पर, नेक्स्ट सेशन जो होगा बेटा वो सर्कुलर motion का ही होगा। तो एक काम करेंगे अपन, ये वाला क्वेश्चन ना वहाँ निपटा लेंगे, अभी के लिए अपन इसको जाने देते हैं, ठीक है। बाकी ये अपन उस सेशन में रख लेंगे। Next, a body is dropped vertically from a certain height. Draw velocity time graph of the body. VT graph बेटा बनाने के लिए बोला गया है, तो वेलोसिटी कहाँ लोगे? वाई एक्सिस पर। टाइम कहाँ लोगे? एक्स एक्सिस पर। कंडीशन क्या है कि बॉडी वर्टिकली ड्रॉप हो रही है फ्रॉम अ सर्टेन हाइट। ये चीज़ मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि वर्टिकल motion में होता क्या है, जब ऑब्जेक्ट को नीचे से ऊपर फेंका जाता है बेटा, तो कुछ ना कुछ इनिशियल वेलोसिटी के साथ फेंका जाता है और एक सर्टेन हाइट पर पहुंचने के बाद ऑब्जेक्ट की जो वेलोसिटी है फाइनली वो जीरो हो जाती है। इसका बिल्कुल उल्टा होता है कब? जब ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आता है। जब ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आता है बेटा, तो इनिशियली उसकी वेलोसिटी जीरो रहती है। समझे बात? जब ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आता है, जब ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आता है तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो रहती है और फिर वो जैसे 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 नीचे आएगा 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 उसकी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। क्यों बेटा? ऑब्जेक्ट नीचे से ऊपर आ, मैं क्या बोल रही हूँ, ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आ रहा है, ऊपर से नीचे आ रहा है ऑब्जेक्ट, और धरती क्या करती है, अर्थ क्या करती है, हर चीज को नीचे ही तो खींचती है। मतलब तुम तो ये समझो कि तुम, तुम जो है नीचे आ रहे हो, जैसे कि आ, तुम सीढ़ी चढ़ रहे थे या कोई ढलान थी, तुम मतलब कुछ चढ़ाई थी, तुम चढ़ रहे थे, अचानक से क्या हुआ, तुम्हारा पैर स्लिप हुआ और तुम नीचे गिरने लगे। जैसे जैसे तुम नीचे गिरोगे बेटा, तुम्हारे लुढ़कने की जो स्पीड है वो बढ़ती जाएगी। क्यों? तुम वैसे भी नीचे ही आ रहे थे, लेकिन अर्थ की जो ग्रेविटी है उसको चैन नहीं है। अर्थ बोलती है कि भैया तुम ऊपर नहीं, तुम नीचे आओ। तो तुम अर्थ को बोलते हो कि यार आ ही रहे हैं वैसे भी नीचे, पैर मतलब स्लिप हो गए हम, पैर फिसल गया हमारा, वैसे ही लुढ़क करके नीचे आ रहे हैं, तुम अलग जो है ना चैन नहीं लेने दे रही हो। अर्थ बोलती है कि नहीं, नहीं जोर से आओ, जोर से आओ, मतलब कि ऑलरेडी हम नीचे गिर रहे होते हैं, ऊपर से अर्थ क्या करती है, अपना हमें अट्रैक्टिव फोर्स लगाती है, वो भी नीचे की तरफ।
यानी कि हम ऑलरेडी नीचे आ रहे हैं, ऊपर से अर्थ का फोर्स हमको और नीचे की तरफ खींच रहा है बेटा, तो क्या होगा? लुढ़कने की स्पीड बढ़ जाएगी ना, नीचे गिरने की स्पीड बढ़ जाएगी। तो वैसे ही ऑब्जेक्ट के साथ भी यहाँ पर हो रहा है कि ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आ रहा है, तो जैसे जैसे ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आएगा ना बेटा, अर्थ उसके ऊपर अपना अट्रैक्टिव फोर्स लगाती रहेगी और नीचे की तरफ, और क्योंकि ये फोर्स लग रहा है ऑब्जेक्ट के ऊपर नीचे की तरफ, तो नीचे आते आते क्या होगा बेटा, उसकी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। तो इनिशियली वेलोसिटी जीरो होगी और जैसे जैसे वो नीचे आएगा ना ऑब्जेक्ट, वेलोसिटी उसकी बढ़ती जाएगी, यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ेगी, यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ेगी। तो इसका वीटी ग्राफ कैसा बनाओगे? इसका वीटी ग्राफ बनेगा ऐसा कि जब इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो तो वीटी ग्राफ कहाँ से शुरू होगा? ओरिजिन से। जैसे जैसे ऑब्जेक्ट नीचे आ रहा है उसकी वेलोसिटी बढ़ती जा रही है। तो तुम्हें दो तीन चीज़ें बेटा यहाँ पर ध्यान रखनी होती है कोई भी ग्राफ बनाते टाइम, कि ग्राफ की शुरुआत कहाँ से होगी, ओरिजिन से होगी या कहीं ऊपर से होगी। अगर तो वेलोसिटी इनिशियली ज़ीरो है, जैसे कि सवाल में बोला गया है कि ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आ रहा है, तो इनिशियली उसकी वेलोसिटी ज़ीरो रही होगी, तो ग्राफ ओरिजिन से शुरू होगा। दूसरी बात, ग्राफ जाएगा कहाँ? तो जाहिर सी बात है वेलोसिटी बढ़ती जा रही है तो ग्राफ कहाँ जाएगा बेटा, स्लोप कहाँ जाएगी, ऊपर की तरफ जाएगी। फिर स्लोप बनेगी कैसे, ऐसे कर्व्ड बनेगी या स्ट्रेट लाइन बनेगी, वो डिपेंड करेगा कि वेलोसिटी किस रेट पर बढ़ रही है। अगर तो वेलोसिटी बढ़ रही होती है नॉन यूनिफॉर्म रेट पर तो स्लोप ऐसी थोड़ी सी कर्व्ड बनती है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, हमको पता है कि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट नीचे आता जाता है वेलोसिटी उसकी बढ़ती जाती है, लेकिन यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ती है। तभी तो नीचे आते टाइम उसका एक्सेलरेशन कितना होता है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये acceleration due to gravity constant value है। तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन कब होता है, जब वेलोसिटी चेंज हो लेकिन यूनिफॉर्म रेट पर चेंज हो। तो जब ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आता है बेटा तो वेलोसिटी बढ़ती है लेकिन यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ती है, और इसीलिए ग्राफ कैसा होगा, स्लोप कैसी होगी, एकदम स्ट्रेट लाइन। तो कुछ ऐसा बनेगा वीटी ग्राफ कि स्टार्ट होगा ओरिजिन से, स्लोप कहाँ जाएगी, ऊपर की तरफ क्योंकि वेलोसिटी बढ़ रही है, और कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन, क्यों, क्योंकि वेलोसिटी बढ़ रही है एट, एट कांस्टेंट रेट। ठीक है, चलो ये देखो आगे बढ़े। The distance traveled, अच्छा, the distance time graph of a body is shown in the figure. In which portion? देखो बेटा यहाँ पर क्या है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ आपको दिया है ना, ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ नहीं, ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ है। अब पूछा क्या जा रहा है कि बताओ इस डिस्टेंस टाइम ग्राफ में वेलोसिटी मैक्सिमम कब होगी। देखो इस ग्राफ के आपको कुछ कुछ पार्ट दिए हुए हैं, सेगमेंट्स दिए हुए हैं, O A, A B, B C and C D. तो इन सारे सेगमेंट्स, इन सारे पार्ट्स में से आपको बताना है कि कौन से वाले पार्ट में वेलोसिटी मैक्सिमम होगी। मैंने तुमको क्या समझाया है कि जब डिस्टेंस टाइम ग्राफ की स्लोप खड़ी हो तो स्पीड ज़्यादा होती है, वेलोसिटी ज़्यादा होती है। तुम खुद देखो इन सेगमेंट्स में से ए बी, सॉरी इन सेगमेंट्स में से O A, A B, C D and नहीं, O A, A B, B C and C D, इन चार सेगमेंट्स में से कौन सा ऐसा सेगमेंट है बेटा जो एकदम खड़ा हुआ है? ये सब क्या है? ये स्लोप के ही तो सेगमेंट है। तो कौन सा ऐसा सेगमेंट है जहां पर स्लोप एकदम खड़ी है? आप बोलोगे कि मैम मुझे तो ओ ए में भी दिख रही है और ए बी में भी दिख रही है और सी डी में भी दिख रही है, सही बात है। लेकिन तुम ये देखो ना कि स्लोप सबसे खड़ी कहाँ है? ओ ए में भी खड़ी है, ए बी में भी खड़ी है, बी सी में भी खड़ी है, लेकिन ए बी इस पार्ट में, इस सेगमेंट में स्लोप सबसे ज़्यादा खड़ी है, यानी कि इस सेगमेंट में स्पीड वेलोसिटी सबसे ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे मैं लिख दूँ, ध्यान रखना कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ की स्लोप जितनी खड़ी रहेगी स्पीड उतनी ज़्यादा रहेगी। तो स्लोप खड़ी ए बी सेगमेंट में भी थी, मतलब ओ ए सेगमेंट में भी थी, ए बी में भी थी और सी डी में भी थी। अरे यार, ओ ए में भी थी स्लोप खड़ी, ए बी में भी थी और बी सी जो सेगमेंट है उसमें भी स्लोप खड़ी थी, लेकिन सबसे ज़्यादा कहाँ खड़ी थी? ए बी में। जो स्लोप, जो वेलोसिटी है वो इस सेगमेंट में मैक्सिमम होगी। वेलोसिटी इज मिनिमम, वेलोसिटी सबसे कम कब होगी? ए बी में तो मैक्सिमम है, अब बचा क्या? ओ ए और बी सी। तो तुम देखो दोनों सेगमेंट में से जो स्लोप है वो सबसे झुकी हुई कहाँ है, लेटी हुई कहाँ है? आप बोलोगे कि मैम ओ ए में भी लेटी है, ए बी सी में भी लेटी है, लेकिन बेटा जो ओ ए सेगमेंट है इसमें जो स्लोप है वो ज़्यादा लेटी हुई है। तो स्लोप लेटी है डिस्टेंस टाइम ग्राफ की, इसका मतलब क्या? स्पीड कम है। तो ओ ए में आप बोल सकते हो कि स्पीड क्या होगी? मिनिमम। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? डिस्टेंस टाइम ग्राफ की स्लोप जितनी खड़ी उतनी स्पीड ज़्यादा, स्लोप जितनी लेटी हुई स्पीड उतनी ही कम। तो देखो ओ ए में भी लेटी है, बी सी में भी लेटी, लेकिन ओ ए में स्लोप कुछ ज़्यादा ही लेटी है तो उसमें स्पीड कम होगी। वेलोसिटी इज जीरो, बताओ कौन सी सेगमेंट में जो ना वेलोसिटी जीरो होगी? बेटा डिस्टेंस टाइम ग्राफ में वेलोसिटी जीरो होने का मतलब क्या है? अरे वेलोसिटी जीरो होने का मतलब ये है कि ऑब्जेक्ट रेस्ट पर आ गया है। तो जब ऑब्जेक्ट रेस्ट पर आ जाता है तो उसके लिए डिस्टेंस टाइम ग्राफ कैसा बनता है? पैरेलल टू टाइम एक्सिस। तो देखो ना ये वाला सेगमेंट सी डी सेगमेंट, यहाँ पर क्या हुआ है, जो स्लोप है वो ग्राफ जो है वो टाइम एक्सिस के पैरेलल हो गया। इसका मतलब क्या कि सी डी सेगमेंट में वेलोसिटी हो गई होगी जीरो, इसलिए ऑब्जेक्ट रेस्ट पर आ गया। तो यहाँ पे लिख दो सी डी। तो मैक्सिमम वेलोसिटी ए बी में, मिनिमम ओ ए में और रेस्ट पर कहाँ वेलोसिटी जीरो कहाँ सी डी में। ठीक है, चलो ये उसी का सोल्यूशन है, आंसर है बेटा। Next, the speed time graph of a body is as shown in the figure. Calculate. अच्छा, ये तो मुझे लग रहा है अपन कर चुके हैं ये वाला क्वेश्चन, चलो फिर भी एक बार देख लो। एक्सेलरेशन निकालना है बॉडी का। देखो हुआ क्या, इनिशियली वेलोसिटी जीरो थी, वेलोसिटी बढ़ी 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 बढ़ी, यूनिफॉर्म रेट पर बढ़ी, और जब ऑब्जेक्ट ए पर पहुंचा पाँच सेकेंड बाद तो उसकी वेलोसिटी कितनी होगी, टेन मीटर पर सेकेंड हो गई। फिर वो नेक्स्ट पाँच सेकेंड्स तक कांस्टेंट टेन मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी के साथ ही चलता रहा, और ऐसा करते करते क्या हुआ, वो ए से बी तक आ गया। फिर क्या हुआ, नेक्स्ट आप बोल सकते हो कि छः सेकेंड्स में, है ना, देखो यहाँ पर सिक्सटीन है, नेक्स्ट छः सेकेंड्स में क्या हुआ, उसकी वेलोसिटी कम होना शुरू हो गई और अल्टीमेटली जीरो हो गई। इनिशियली वेलोसिटी जीरो ही थी, पाँच सेकेंड्स में वो ए पर पहुंचा, वेलोसिटी कितनी हो गई, टेन मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट फाइव सेकेंड्स में वो कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ चला, नेक्स्ट सिक्स सेकेंड्स में क्या हुआ, उसकी वेलोसिटी कम होती गई होती गई और जीरो हो गई। क्या पूछा जा रहा है, एक्सेलरेशन, यानी कि ओ से ए तक जब ऑब्जेक्ट पहुंचा तो उसकी वेलोसिटी बढ़ी और इसी वेलोसिटी बढ़ने में क्या हुआ, एक्सेलरेशन पैदा हुआ, वो भी कौन सा, पॉजिटिव वाला। तो निकाल के बताओ कैसे निकालोगे। स्पीड टाइम ग्राफ या वेलोसिटी टाइम ग्राफ की स्लोप हमें क्या देती है, एक्सेलरेशन। तो कैसे निकालेंगे एक्सेलरेशन? बेसिक फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हैं अपन, a is equals to v minus t, a is equals to v, v minus u by t। Initially कितनी थी वेलोसिटी, जीरो, तो u की जगह पे लिख दो जीरो। पाँच सेकेंड्स बाद फाइनली कितनी हो गई, टेन मीटर पर सेकेंड, तो v की जगह पे क्या लिख दो, टेन मीटर पर सेकेंड। टाइम कितना लगा वेलोसिटी को बदलने में, पाँच सेकेंड, तो कितना हो जाएगा बेटा, ten by five, two metre per second हो गया। चलो रिटार्डेशन, यानी कि जब ऑब्जेक्ट बी से सी पहुंचा तो वेलोसिटी कम होती गई, जीरो हो गई टेन मीटर पर सेकेंड से। कितना टाइम लगा, छः सेकेंड लगे। तो निकालो यहाँ पे retardation, v minus u by t। Finally जो वेलोसिटी है वो जीरो हो गई, पहले कितनी थी, टेन मीटर पर सेकेंड, टाइम कितना लगा, छः सेकेंड, तो कितना हो जाएगा बेटा ये minus ten by six, two three ज़ा टू फाइव ज़ा, अब माइनस फाइव बाई थ्री कर लेना, कितना होगा, वन पॉइंट कुछ कुछ आ जाएगा। Total distance travel by the body, ये आपके लिए होमवर्क है बेटा। होमवर्क इसलिए है क्योंकि ये वाला क्वेश्चन मैं आपको करवा चुकी हूँ, काफ़ी इससे मिलता जुलता था। तो टोटल डिस्टेंस कैसे निकालेंगे बेटा, स्पीड टाइम ग्राफ या वेलोसिटी टाइम ग्राफ के नीचे का जो एरिया होता है वो हमको क्या देता है, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट, है ना। तो आप क्या करोगे, इसका पूरा ग्राफ के नीचे का एरिया निकालोगे। कैसे निकालोगे? ए और बी पॉइंट से ड्रॉप कर दोगे परपेंडिकुलर, तो यहाँ पर आपके दो राइट एंगल ट्रायंगल और एक रेक्टेंगल बनता हुआ आपको दिख जाएगा। एक ये है राइट एंगल ट्रायंगल, एक ये है राइट एंगल ट्रायंगल। इसका निकालोगे एरिया, इसका निकालोगे एरिया, प्लस कर दोगे इस रेक्टेंगल के एरिया के साथ, तो क्या आ जाएगा? टोटल डिस्टेंस कवर आ जाएगा, है ना। जो ये वाला है राइट एंगल ट्रायंगल, इसका एरिया कैसा आ जाएगा? Half into base into height. Base कहाँ से नापोगे? टाइम एक्सिस से। हाइट कहाँ से नापोगे? वाई एक्सिस से। बेस कितना आ जाएगा देखो पाँच, हाइट कितनी आ जाएगी दस, तो ये कितना हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन, ट्वेंटी फाइव मीटर्स। पहले वाले राइट एंगल ट्रायंगल का क्या आ गया एरिया? ट्वेंटी फाइव मीटर्स। दूसरे वाले का भी निकाल दो, बताओ होमवर्क भी मैं ही कर दे रही हूँ। Half into base into height. Base कहाँ से नापोगे? टाइम एक्सिस से। हाइट कहाँ से नापोगे? वाई एक्सिस से। हाइट कितनी हो जाएगी बेटा? हाइट तो तुम्हारी देखो अभी भी इसकी टेन ही रहेगी, लेकिन बेस अलग होगा। क्या अलग होगा? दस से सोलह के बीच का डिस्टेंस आपको निकालना है, तो सोलह माइनस दस कर दोगे कितना आ जाएगा? छः। तो फिर लिख दो यहाँ पर छः। अब काट दो, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री इंटू टेन थर्टी, तो ये आ गया थर्टी मीटर। तो पहले राइट एंगल ट्रायंगल का कितना आया एरिया? ट्वेंटी फाइव मीटर्स। और सेकेंड वाले राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया कितना आ गया? थर्टी मीटर्स। ठीक है, अब क्या बचा है? बीच वाले रेक्टेंगल का एरिया। कैसे निकालते हैं बेटा रेक्टेंगल का area? Length into breadth. Length कहाँ से नापोगे? लेंथ नापोगे वाई एक्सिस से। अरे दोनों ही राइट एंगल ट्रायंगल्स का एरिया हमने निकाल लिया, अब बचा है ये रेक्टेंगल का एरिया। कैसे निकालते हैं? Length into breadth. लेंथ कहाँ से निकालोगे? लेंथ निकालोगे वाई एक्सिस से, और ब्रेड्थ कहाँ से निकालोगे? टाइम एक्सिस से या एक्स एक्सिस से। ठीक है, तो इसको ऐसे कर दो, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। तो बेटा लेंथ देखो, लेंथ तो इसकी भी कितनी रहेगी? टेन ही रहेगी, क्योंकि लेंथ कहाँ से नाप रहे हैं? वाई एक्सिस से। और ब्रेड्थ निकालोगे एक्स एक्सिस से। कैसे निकालोगे? दस माइनस पाँच कर दो, कितना हो जाएगा? पाँच। तो टेन इंटू फाइव कितना हो जाएगा? फिफ्टी मीटर्स। सारे आ गए डिस्टेंस। अब उठा करके ऐड कर दो इसका, मतलब डिस्टेंस नहीं एरिया, गलती से डिस्टेंस बोल दिया। तीनों ही शेप्स के जो एरियाज हैं वो हमारे पास आ चुके हैं। इसका है पच्चीस, इसका है तीस और इसका है पचास। तो उठा करके सबको ऐड कर दो, पच्चीस प्लस पचास प्लस तीस कितना हो जाएगा? पचहत्तर, पचहत्तर है ना, सेवेंटी फाइव प्लस थर्टी कर दो, कितना हो जाएगा? वन हंड्रेड एंड फाइव।
मीटर्स। तो ये आ जाएगा वही जो हमें निकालना था, टोटल डिस्टेंस कवर, ठीक है। तो ये आ जाएगा डिस्टेंस ट्रैवल्ड या कवर 105 मीटर, ठीक है। कायदे से तो ये होमवर्क था पर मैंने ही कर लिया, पर कोई बात नहीं बेटा, तुम लोग भी करना भूलना नहीं। 105 मीटर्स, ठीक है। चलो, सो दैट्स इट, आज के सेशन के लिए बस इतना ही। आज के लिए हमने कई सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया है। अब हम मिलते हैं अपने अगले सेशन में। अच्छा, अगले सेशन में आप बताना कि आपको क्या चाहिए। अगर आपको और भी क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल्स वाले सेशन चाहिए होंगे तो हम वो भी प्लान कर सकते हैं। आज के सेशन के लिए तो बस इतना ही। अब हम मिलते हैं अपने अगले सेशन में। अगले सेशन में हम यूनिफॉर्म Motion के, सॉरी, सर्कुलर Motion के बारे में बात करेंगे, यूनिफॉर्म सर्कुलर Motion के बारे में बात करेंगे। और उसके बाद आपको बताना कि अगर आपको और भी क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल्स वाले सेशन चाहिए होंगे तो फिर मैं आपके लिए वो वाले सेशंस भी ले आऊँगी। तो अब अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को subscribe भी करिएगा। मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए keep learning with definitesuccess Pathshala. Bye bye, have a great day.